Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 17th of January 2023। तो गाइस आज है तारीख 17 जनवरी 2023 और है ट्यूसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम पाँच बजे आपको ये वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन कौन अपने समय पर वीडियो में प्रेजेंट है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मेंशन करना। वैसे इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो इंपॉर्टेंट सोर्सेस हैं जैसे पीआईबी, डाउन टू अर्थ और लाइव मिंट को भी हम लोग काफ़ी डिटेल से कवर करते हैं प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में। एक बात और है, वीडियो का अगर आप लास्ट मिस करके चले जाते हो ना तो सबसे बड़ी गलती करने वाले हो। इस वजह से वीडियो का अंत बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपको दिया गया है एक टेस्ट। करना क्या है, पूरे वीडियो को कंसंट्रेशन के साथ में सुनना है। लास्ट में आपको एक टेस्ट सीरीज मिलेगी, उसको अटेम्प्ट करना है। अटेम्प्ट करने के बाद में आपका कितना स्कोर आता है वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है। कल लगभग 700 से ज़्यादा लोगों ने अपना स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखा था। तो आज हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि और भी ज़्यादा लोग इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे, क्योंकि इससे ढेर सारे लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। बाकी या मैं आपको बता चुका हूं कि काफ़ी सारे सोर्सेस को हम लोग Indian Express के साथ मर्ज करके कवर करते हैं इस वीडियो के अंदर। इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह अगर आपको चाहिए तो करना क्या है, डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम और वहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आगे यूपीएससी ज़रूर लगा देना, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप लोग मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे जा सकते हो और वहाँ पर भी आपको Deepak Yadav Education लिखना है, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा और वहाँ पर ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। चलो जी स्टार्ट करते हैं आज के हम अपने इंपॉर्टेंट सेशन को। आज का सबसे पहला आर्टिकल लिया है हम लोगों ने पीआईबी से। आर्टिकल बेहद इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेंगी। मैं फिर से वही बात बोलूँगा, बिल्कुल कंसंट्रेशन के साथ में पूरे वीडियो को सुनना है, फिर उसके बाद में लास्ट में आपने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। ये जो आर्टिकल है ये बात करता है एक नई टेक्निक के बारे में। देखो होता जो है ना कि जो मेटल्स होते हैं उन मेटल्स के ऊपर आपने देखा होगा कई बार वो बहुत ज़्यादा शाइन कर रहे होते हैं। तो वो जो शाइन कर रहे होते हैं ना उनके ऊपर एक कोटिंग की गई होती है, उनके ऊपर एक प्लेटिंग की गई होती है। तो एक तो होती है क्रोम प्लेटिंग, ये हमारा पुरानी वाली टेक्निक है। जो क्रोम की कोटिंग होती है ना इसमें हम लोग क्रोमियम का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा जहरीली मानी जाती है। इसमें काफ़ी सारे टॉक्सिक ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं जो कि इंसान के अंदर कैंसर जैसी प्रॉब्लम्स को डेवलप कर सकती हैं। तो यहाँ पे एक नई टेक्निक आई है निकल एलॉय कोटिंग। तो यही बोला जा रहा है कि जो निकल एलॉय कोटिंग वाली टेक्निक है ये कहीं ना कहीं पुरानी वाली टेक्निक को रिप्लेस कर सकती है, क्योंकि इसमें अपने आप में बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। तो क्या क्या चीज़ें हैं आगे डिटेल से समझाऊंगा। क्रोम प्लेटिंग क्या होती है, निकल एलॉय कोटिंग क्या होती है, सब कुछ डिटेल से समझाऊंगा। Don't worry, घबराने की जरूरत नहीं है कि हाँ एक सर कुछ समझ में नहीं आया है। देखो सबसे पहले आप यहाँ पे अगर इस बाइक को देखते हो आप, तो बाइक में यहाँ पर कुछ मेटल का पोर्शन आपको नजर आ रहा होगा, जैसे मैं ये वाला पोर्शन बोलूँ, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन।
तो काफ़ी चमक रहा है ये, काफ़ी शाइन मार रहा है, क्योंकि इसके ऊपर यहाँ पे क्रोम की प्लेटिंग की गई है। जो क्रोमियम है ना, उसका यहाँ पे जो कोटिंग है, ऊपर जो परत है वो चढ़ाई गई है, इस वजह से यहाँ पर ये चमकता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन बोला यह जा रहा है कि ये बहुत खतरनाक है हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी और ह्यूमन बींग्स के लिए भी। तो प्लेटिंग तो ऐसी रहेगी, लेकिन यहाँ पे हम क्रोम का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्रोमियम का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो, तो यहाँ पे हम लोग दूसरी चीज़ का इस्तेमाल करेंगे, वो है निकल। निकल का यूज़ करके हम इसको टॉक्सिक फ्री बना सकते हैं, यानी इसके अंदर जो जहरीलापना है ना उसको हम खत्म कर सकते हैं। तो इसी के बारे में यहाँ पर चर्चा की जा रही है। न्यूज़ यहाँ पर यही है कि एक जो नया मेथड है निकल अलॉय कोटिंग का, इसकी परफॉर्मेंस भी ज़्यादा बेटर है, हमारे एनवायरनमेंट के लिए यहाँ पर बेहतर है, इंसान की हेल्थ के लिए बेहतर है, ठीक है। और ये उस प्रोडक्ट के लिए भी बेहतर है, जिस जिस मेटल के ऊपर आप यहाँ पे निकल की कोटिंग करोगे ना, उसकी उम्र भी लंबी कर देगा, मतलब लंबे समय तक वो मेटल ऐसा का ऐसा ही रहेगा, बाकी उसको जंक लगने से बचाएगा और भी ढेर सारे उसके अंदर क्वालिटीज़ को प्रोवाइड करवाएगा। तो एक तो आपने यहाँ पर ये मेटल देखा, इस पर क्रोम की कोटिंग हुई हुई है, और दूसरा मेटल यहाँ पे निकल की कोटिंग हुई हुई है, इसके ऊपर निकल का जो परत है वो चढ़ाया हुआ है। तो बोला जा रहा है इस वाले क्रोम को रिप्लेस कर दिया जाए, इसको हटाकर ये नया वाला सिस्टम लेकर आया जाए, नई वाली टेक्निक का इस्तेमाल किया जाए, ठीक है। बात क्लियर हो गई। आगे आते हैं, अब मैं आपको थोड़ा और डिटेल से लेकर चलता हूं कि सर एग्जैक्टली क्रोम प्लेटिंग होती क्या है। देखो, क्रोम प्लेटिंग बेसिकली एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर हम किसी मेटल के ऊपर एक पतली सी क्रोमियम की लेयर को चढ़ा देते हैं, जिससे वो जो मेटल है वो चमक रहा होता है, शाइन मार रहा होता है, उसको एक प्रोटेक्शन भी मिल जाती है। बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर इलेक्ट्रोप्लेटिंग होती क्या है? देखो, यहाँ पे इस परत को चढ़ाने के लिए ना हम यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं, थोड़ा बिजली का यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली यहाँ पर इस वजह से इसको हम लोग इलेक्ट्रोप्लेटिंग भी बोल देते हैं। प्रॉपर्टीज़ की बात करें, जो हम क्रोमियम लेयर को चढ़ाते हैं ना, ये काफ़ी शाइनिंग होती है, मैंने आपको बताया, ये प्रोडक्ट को काफ़ी सपोर्ट प्रोवाइड करवाती है, उसको हार्ड कर देती है, है ना, या फिर जंक लगने से बचाती है उस मेटल को। तो ये इसके अपने आप में प्रॉपर्टीज़ हैं। इंपॉर्टेंस यहाँ पर यह है कि इसका इस्तेमाल हम खासकर अपने जो ऑटोमोबाइल सेक्टर है, गाड़ी मोटर है, इनके अंदर ज़्यादा यूज़ करते हैं, या फिर दरवाज़ों के हैंडल आपने देखे होंगे कई बार शाइन मार रहे होते हैं, क्योंकि वहाँ पर इसी क्रोमियम प्लेटिंग का यूज़ किया गया है। बात क्लियर हो गई। लेकिन इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, इसी वजह से हम इसको रिप्लेस करना चाहते हैं। तो इसमें कमियां क्या है इसको समझते हैं। ये जो क्रोम प्लेटिंग का प्रोसेस होता है ना, इसके अंदर हम लोग हेक्सावेलेंट क्रोमियम का इस्तेमाल करते हैं। हेक्सावेलेंट क्रोमियम क्या होता है, इसको हम लोग ह्यूमन कार्सिनोजन के नाम से भी जानते हैं। तो एक कार्सिनोजन क्या है यहाँ पर, ये ह्यूमन कार्सिनोजन क्या कर सकता है, किसी इंसान के अंदर रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकता है, है ना। रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हो गई, अपना हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है बॉडी के अंदर उसको डैमेज कर सकता है, स्किन के ऊपर इरिटेशन हो सकती है, इवन लंग कैंसर जैसी बीमारियां भी यहाँ पर बन सकती हैं इस ह्यूमन कार्सिनोजन की वजह से, यानी कि इस हेक्सावेलेंट क्रोमियम की वजह से। तो यही बोला गया है, ये जो क्रोमियम प्लेटिंग का यूज़ किया जा रहा है इसके अंदर एक चीज़ है जिसकी वजह से काफ़ी नुकसान हो सकता है इंसान को, एलर्जी भी हो सकती है, उसके लिए जहर हो सकता है ये। इस वजह से हमें इसको रिप्लेस कर देना चाहिए। किससे? इसको रिप्लेस कर देना चाहिए निकल अलॉय कोटिंग से। बात क्लियर हुई। अब ये निकल कोटिंग क्या होती है इसको समझते हैं।
देखो निकल भी, निकल की हम इस पर कोटिंग कर देंगे, जैसे हमने वहाँ पे क्रोमियम की की थी, यहाँ पे निकल की करेंगे। तो निकल की जो कोटिंग होती है ना, निकल अपने आप में एक बहुत बेहतरीन सा कॉम्बिनेशन है। ये क्या करता है, ये भी वैसे ही काम करेगा क्रोमियम की तरह। वहाँ पे आप कह सकते हो एक ब्राइटनेस प्रोवाइड करवाएगा, वहाँ पे शाइन प्रोवाइड करवाएगा, उस मेटल को बचाएगा, उस मेटल को जंक लगने से बचाएगा। तो ये काम यहाँ पर निकल का होगा। कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब हम लोग किसी मेटल के ऊपर क्रोमियम की कोटिंग करते हैं ना, तो उसके अंदर निकल की कोटिंग पहले से हुई हुई होती है। पहले से हम लोग पहले अंडर उसके निकल की करते हैं, फिर उसके ऊपर क्रोमियम की करते हैं। कभी कभी ऐसा भी होता है। तो निकल का इस्तेमाल हम पहले से कर तो रहे हैं, लेकिन जब हमने रिसर्च करी है तो हमें पता ये चला निकल कोटिंग ज़्यादा बेहतर है क्रोमियम प्लेटिंग से। ठीक है, अब निकल अलॉय कोटिंग्स का कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है? एरोस्पेस के अंदर जो हमारे हवाई जहाज़ हैं उनमें कई सारा मेटल यूज़ होता है, वहाँ पे हम इसका यूज़ कर सकते हैं ताकि उस मेटल की जो लाइफ है उसको हम लोग उसके लाइफ स्पान को इंक्रीज़ कर सकें, उसके ऊपर जंक लगने से उसको बचा सकें। ऐसे ही हम लोग अपने ऑटोमोबाइल सेक्टर यानी वही गाड़ी मोटर के अंदर भी इसका इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम लोग क्रोमियम प्लेटिंग का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ यहाँ पर इसका यूज़ किया जा सकता है, इसको और ज़्यादा बेहतर बनाया जा सकता है। आप देख पाओगे जो गाड़ी के टायर हैं इसमें यहाँ पर जो इस प्रकार से एलॉय वगैरह देखने को मिलते हैं कई सारे व्हीकल के अंदर में, तो वहाँ पर भी इस प्रकार से जो हम लोग प्लेटिंग है इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई ना। आगे आते हैं। अब थोड़ा सा मैं आप लोगों को निकल के बारे में बता देता हूँ, क्योंकि निकल चर्चा में है तो निकल के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। हमारे पूरा जब आप लोग पीरियोडिक टेबल देखते हो ना तो उसमें एक जगह निकल की भी चर्चा की जाती है। तो निकल क्या है? एक ऐसा केमिकल एलिमेंट है ना जो कि कॉपर, यूरेनियम और अदर मेटल्स के अंदर पाया जाता है। ध्यान रखना, एक ऐसा केमिकल एलिमेंट जो कि कॉपर, यूरेनियम और अदर मेटल्स के साथ में हम लोग को मिलता है। ठीक है, अब इसके अंदर आप देखोगे ना, इसका जो एटॉमिक नंबर है ये ध्यान रखना, क्योंकि ऐसे आपसे साइंस एंड टेक के पर्सपेक्टिव से सवाल बन सकते हैं। तो निकल का जो एटॉमिक नंबर है वो है 28, इसका जो सिंबल है वो एन आई, एन आई यहाँ पे ध्यान रखोगे, इसका पूरा नाम है निकल। ठीक है, तो ये हमारे पीरियोडिक टेबल के अंदर निकल आपको मेंशन देखने को मिलेगा, एक केमिकल एलिमेंट जिसका एटॉमिक नंबर 28 है, सिंबल इसका Li है। इसका काम हम लोग ये न्यूज़ में क्यों है मैंने आपको बता दिया, इसकी कोटिंग करने के बारे में चर्चा की जा रही है। इसको हम लोग देखते हैं, ये कहीं ना कहीं कॉपर, यूरेनियम और दूसरे मेटल्स के साथ में मिलकर पाया जाता है। ठीक है ना, तो एक इंपॉर्टेंट सा अलोइंग मटेरियल ये देखने को मिलेगा, यानी कि कॉम्बिनेशन में मिलता है ये किसी ना किसी दूसरे मेटल के साथ में, जो कॉम्बिनेशन है ना उसके साथ में यहाँ पर ये मिलता है, आप ऐसा कह सकते हो। तो एक ऐसा मेटेलिक सब्सटेंस है जो कि बेसिकली दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट से मिलकर बना हुआ है, आप ऐसा ध्यान में रखना। बाकी एलॉय के बारे में मैंने आपको बता दिया। एलॉय क्या होता है? एलॉय बेसिकली एक मिक्सचर है केमिकल एलिमेंट का, ठीक है ना। यहाँ पे आप जैसे देखोगे, जैसे ब्रॉन्ज है, ब्रॉन्ज के अंदर कॉपर टिन आपको दोनों देखने को मिलेगा, गोल्ड, गोल्ड के अंदर आपको यहाँ पे गोल्ड, कॉपर, सिल्वर तीनों चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है, जैसे मैंने आपको यहाँ पर बताया। तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर मिली हुई होती हैं।
मिक्सचर ऑफ केमिकल एलिमेंट्स जो होता है ना, जहाँ पे केमिकल एलिमेंट्स एक साथ कई सारे केमिकल एलिमेंट्स मिल जाते हैं, उसको हम लोग अलॉय बोलते हैं। ठीक है, तो निकल के बारे में आपको समझ में आ गया, एक इंपॉर्टेंट अलॉइंग मटेरियल है, काफ़ी सारी चीज़ों के साथ में मिलता है, स्पेशली कॉपर, यूरेनियम मेट और दूसरे मेटल्स, और दूसरा यहाँ पे इसका एटॉमिक नंबर और यहाँ पर सिंबल। बस इतनी सी कहानी यहाँ पे आपने ध्यान में रखनी है। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया क्रोमियम प्लेटिंग क्या होती है, और साथ ही साथ में आपको समझ में आ गया होगा ये निकल कोटिंग क्या होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल हमारा Indian Express का है। आपको मैंने कल पढ़ाया भी था कि जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है, इन्होंने रिसेंटली यहाँ पर कुछ पैसा खर्च करने के लिए बोला है। लगभग 4,276 करोड़ रुपए यहाँ पर खर्चे जाएंगे। ये पैसा खर्चा जाएगा किस चीज़ के लिए? हमारी आर्म्ड फोर्सेस के लिए अलग अलग वेपन्स को परचेज करने के लिए। जो हमारी इंडियन नेवी है, आर्मी है, एयरफोर्स है, इनके लिए हथियार को खरीदने के लिए पैसा खर्चा जाएगा। इसमें ना हम लोगों ने एक मिसाइल के लिए अप्रूवल दे दिया। ये मिसाइल काफ़ी चर्चा में है, इसको हम लोग बोलते हैं V S H O R A D। ये मिसाइल बहुत चर्चा में है, तो आपने नाम ध्यान रखना है। इस मिसाइल सिस्टम को भी हम लोग यहाँ पर परचेज कर रहे हैं और इसका यहाँ पर बेसिकली इस मिसाइल सिस्टम को डेवलप किया गया है defence research development organisation DRDO के माध्यम से। तो इसको हम लोगों ने परचेज करने के लिए डीएससी की साइड से अप्रूवल मिल चुका है। इसको लेकर पूरा का पूरा Indian Express के अंदर एक्सप्लेन सेक्शन पर आज से कुछ दिन पहले एक लंबा आर्टिकल पब्लिश हुआ था, उसके बाद फिर से कई सारे आर्टिकल पब्लिश होते हुए नजर आए, इस वजह से इसका डिस्कशन किया जा रहा है। तो हाल ही में डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, जिसको डिफेंस मिनिस्टर हेड करते हैं, इन्होंने यहाँ पर अप्रूवल दिया एक मिसाइल का जिसका नाम है VSHORAD। अगर हम इसको बोलें तो ये very short range air defence system है। ठीक है, शॉर्ट रेंज के लिए, बस थोड़ी सी दूरी के लिए, अगर थोड़ी सी दूरी पर खतरा है, दुश्मन है, उसको उड़ाने के लिए हम लोग इस एयर डिफेंस सिस्टम या फिर इस मिसाइल सिस्टम का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो VSHORAD है ना, ये एक man portable air defence system है। अब man portable air defence system क्या होता है, आप नाम से समझ रहे होंगे, इंसान जो है ना इसको कैरी कर सकता है। यहाँ पर मान लो हमारा एक सोल्जर है, वो यहाँ पर इस मिसाइल सिस्टम को इस प्रकार से अपने कंधे पर रखकर चला सकते हैं, इस मिसाइल को दाग सकते हैं। अब इसको चलाना आसान है, उतना ही यहाँ पर इसको कैरी करना, एक जगह से लेकर दूसरी जगह पर लेकर जाना इतना आसान होता है। होता क्या है वैसे नहीं तो हमारे पास में जो मिसाइल सिस्टम आते हैं ना, वो बड़े बड़े ट्रक्स के ऊपर यहाँ पे फिट करे जाते हैं, है ना। लेकिन होता क्या है कि उनको पहाड़ी इलाके में ले जाना बहुत ज़्यादा कठिन हो जाता है, तो उसके लिए मैनपैड का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। मैनपैड, मैनपैड ध्यान रखना, man portable air defence system हम लोग बोलते हैं, जहाँ पे इस पर्टिकुलर डिफेंस सिस्टम को हम कैरी कर सकते हैं। इसमें एक लॉन्च ट्यूब है, ग्रिप स्टॉक है, यहाँ पे साइट है जहाँ से आप टारगेट सेट करोगे, टारगेट सेट करने के बाद में इस मिसाइल को दागोगे और दुश्मन का खात्मा करोगे। तो ये basically VSHORAD missile system है, ठीक है ना। आपसे पूछा जाए ये कौन सा सिस्टम है तो ध्यान रखना एक man portable air defence system है। हमने इसको किससे परचेज किया है, डीआरडीओ से हम परचेज कर रहे हैं। इसके लिए डिफेंस जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है वो ढेर सारा पैसा खर्च कर रहा है, ठीक है। Short range light weight portable surface to air missile है। मैंने आपको बताया कि इसका इस्तेमाल हम कोई दूर है अगर कोई दुश्मन तो उसके लिए इस्तेमाल नहीं करते हैं। अगर मान लो कोई पास में ही दुश्मन है, शॉर्ट रेंज बेसिकली थोड़ी दूरी पर ही है तो भी हम इसका यूज़ करते हैं। प्लस ये थोड़ा सा हल्का होता है। दूसरी बात, यहाँ पर इसको हम लोग सतह से यानी कि ज़मीन पर खड़े होकर इसको छोड़ते हैं और जाकर आसमान में हम अपने दुश्मन के हेलीकॉप्टर या किसी चीज़ को हिट कर सकते हैं।
ठीक है, तो दुश्मन का जो एयरक्राफ्ट हेलीकॉप्टर है उसको डिस्ट्रॉय करने में ये मददगार साबित होता है। इसकी जो रेंज है वो आठ किलोमीटर इसकी, आप देखो आठ किलोमीटर तक की दूरी तक के टारगेट को हिट कर सकता है और कितनी ऊंचाई तक जा सकता है, फोर पॉइंट फाइव किलोमीटर की ऊंचाई तक यहाँ पर ये जा सकता है। बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। देन उसके बाद इसमें कई सारे अलग अलग फीचर्स ऐड करे गए, ये आपसे नहीं पूछा जाएगा कौन कौन से कंट्रोल सिस्टम लगे गए हैं, ये आपसे कभी नहीं पूछा जाएगा, ऐसा सवाल पहले भी कभी नहीं पूछा गया है। बस उसके बाद एक बात और ध्यान में रखनी है कि इस पर्टिकुलर डिफेंस सिस्टम को डेवलप किसने किया है, हमारे डीआरडीओ ने, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने। डीआरडीओ की कई सारी लेबोरेटरीज हैं, तो हैदराबाद वाली लेबोरेटरी है, उन्होंने यहाँ पर कोलेब्रेशन किया है और उसके बाद में यहाँ पर इसको डेवलप किया है। तो इतना ध्यान रखना, डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया। आगे आते हैं, अब आप देखोगे दुनिया भर में मतलब इस मैनपेड सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है। जो यहाँ पे ये पोर्टेबल मिसाइल सिस्टम है ना, इसका कई सारे देश इस्तेमाल करते हैं। आप देखोगे ये टॉप एट सिस्टम है जो कि जिस जो कि बेसिकली अमेरिका का है, उसके बाद में रशिया का है, जापान का है, फ्रांस का है, है ना, यूके का है। तो इनके अपने अपने सिस्टम्स आपको ये देख पा रहे होंगे, ये अपने खुद के सिस्टम्स हैं जो कि इंसान जो है वो कंधे पर रख कर जो है इसको दाग सकता है। बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। लेकिन अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। हमने टारगेट रखा है थ्री के प्लस लाइक्स का, आपको तीन हज़ार से जो आंकड़ा है ना इसको पूरा करवाना है और इससे आगे बढ़ाना है। अगला इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटिक्स, आप इसको लिंक कर पाओगे। वैसे आपने भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में सुना है, कहोगे मल्टीपल टाइम सुना है सर, आपसे सुना है। The Hindu के वीडियो में हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, एक ही थंबनेल मैंने तीन चार बार लगाया है, आपको याद होगा, है ना। भोपाल के अंदर मध्य प्रदेश की जो कैपिटल है भोपाल, वहाँ पर एक समय पर जो गैस है वो लीक हो गई थी यूनियन कार्बाइड कंपनी से, जिसकी वजह से कई सारा नुकसान हुआ, कई सारे लोगों की मौत हुई थी, आपको पता होगा। लेकिन हुआ क्या कि ये जो इंसिडेंट हुआ था उसके बाद यहाँ पे सरकार ने उस यूनियन कार्बाइड कंपनी से ढेर सारा पैसा मांगा, सात सौ पंद्रह करोड़ रुपए यहाँ पर उस कंपनी ने दिए ताकि हम जितने भी विक्टिम्स थे, जितने भी पीड़ित लोग थे उस पूरे गैस ट्रेजेडी से उनकी हेल्प कर सकें। सरकार ने ढेर सारा पैसा वहाँ पे चुकाया, लोगों को प्रोवाइड करवाया, लेकिन अभी भी पचास करोड़ से ज़्यादा रुपया है जो कि लोगों तक नहीं पहुँचा है। दूसरी बात, यहाँ पे सरकार चाहती है कि इस कंपनी से और पैसा निकलवाया जाए, तो यहाँ पे सरकार ने कोशिश की है इस यूनियन कार्बाइड कंपनी की ही एक कंपनी इससे ढेर सारा पैसा और भी निकलवाया जाए, बट यहाँ पर इस चीज़ को सुप्रीम कोर्ट मना कर चुका है। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर कह चुका है कि देखो आपको ये पैसा देना है, ठीक है, आप यहाँ पर कैसे भी उन पीड़ित को पैसा दो, लेकिन पैसा देना पड़ेगा। तो ये सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ को मना कर चुका है। हालांकि केंद्र सरकार ने इसके लिए जो क्यूरेटिव पिटीशन है वो डालने की कोशिश की है, बट सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर बोला कि देखो ये क्यूरेटिव पिटीशन डालने का कोई फ़ायदा नहीं है, पहले यहाँ पर आपको ये पैसा चुकाना होगा, जिन भी लोग, जो भी लोग विक्टिम है, जो भी लोग पीड़ित हैं, उनको ये पैसा देना होगा। तो ये बात यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की साइड से की गई है। तो कहोगे सर आर्टिकल तो हमने पढ़ ही लिया, इसमें बचे ही क्या पढ़ने के लिए? एक चीज़ बची है पढ़ने के लिए, मैंने एक वर्ड बीच में इस्तेमाल किया, जल्दी से यूज़ कर लिया था, आपने सुना होगा या नहीं सुना होगा, मैं आपको बताता हूँ। क्यूरेटिव पिटीशन, तो यहाँ पे सरकार ना क्यूरेटिव पिटीशन लेकर आ जाती है और यहाँ पे एक एडिशनल मांग करती है इस कंपनी से कि हमें कंपनी से मांग करिए, इसमें और पैसा चाहिए, जो 1984 में ये इंसिडेंट हुआ था ना, इसके लिए और पैसा चाहिए। तो ये यहाँ पे कंपनी से मांग करती है, लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट मना करता है कि आप यहाँ पर ये क्यूरेटिव जो पिटीशन है ना, इसको लेकर कोई डिसीजन नहीं ले सकते हो, और पहली बात आपको ये पैसा चुकाना है, वो बात यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन किया। तो ये क्यूरेटिव पिटीशन होता क्या है, आपने याचिका सुना होगा, पिटीशन को हम याचिका ही बोलते हैं, लेकिन ये क्यूरेटिव वाली क्या होती है ध्यान रखना, बहुत दिनों बाद न्यूज़ में है और बहुत रेयरली आती है ये न्यूज़ में, कभी कभी न्यूज़ में आती है, तो पॉसिबिलिटी है इसको लेकर सवाल बन जाए क्यूरेटिव पिटीशन को लेकर। तो जो कॉन्सेप्ट है ना ये क्यूरेटिव पिटीशन का, ये कहाँ से निकल कर आया है? 2002 का एक केस है। कौन सा केस है? Rupa Ashok Hurre versus Ashok Hurra and another case, ये इसके केस का नाम है। तो इस केस को 2002 में लड़ा गया था, उसी के बेसिस पर क्यूरेटिव पिटीशन का जो कॉन्सेप्ट है वो न्यूज़ में आया था। ठीक है, तब से आप देखोगे क्यूरेटिव पिटीशन की काफ़ी चर्चा होती है। होता यहाँ पर यह है कि मैं आपको एक केस बताता हूँ। मान लो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने एक केस देखा है ना, एक पिटीशन वगैरह देखा, सब कुछ देखा, लेकिन मान लो सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना वर्डिक्ट दिया, जो भी यहाँ पर अपना सब एक बेसिकली सुनवाई करने के बाद में जो भी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना ऑर्डर दिया, अब उस ऑर्डर में कहीं ना कहीं दिक्कतें हैं, वहाँ पे जस्टिस सही से मिला नहीं है इंसान को, अब उस व्यक्ति को जस्टिस मिला नहीं है, तो उसने यहाँ पर क्या किया, पहले अगर उसे सही से न्याय नहीं मिला है और उसे पता है उसके पास में सारे सबूत है, तो वो पहले तो रिव्यू पिटीशन डालता है। कौन सी रिव्यू पिटीशन? कि यहाँ पर इसको वापस से देखा जाए एक बार, इस मामले को एक बार इस वापस से रिव्यू किया जाए। लेकिन अब क्या होता है यहाँ पर कि जब वो रिव्यू पिटीशन भी कोर्ट खारिज कर देता है कि नहीं हम नहीं देखेंगे, तो यहाँ पर उस इंसान के पास में एक लौता रास्ता बचता है क्यूरेटिव पिटीशन का। किसका? क्यूरेटिव पिटीशन का। फिर वो ये वाला पिटीशन डालता है कोर्ट के अंदर में कि देखो गलती हो गई आपसे, यहाँ पर आपने जजमेंट में कुछ गलत सुनाया है, यहाँ पे आपको इसको दोबारा देखना होगा। ठीक है, तो ये बेसिकली यहाँ पर क्यूरेटिव पिटीशन का कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर क्या होता है कि मान लो यहाँ पर एक दोषी व्यक्ति है, तो उसको क्या रिलीफ मिल सकता है? क्या वो यहाँ पर अगर मान लो वो दोषी व्यक्ति है लेकिन उसे पता है कि हाँ मैं निर्दोष हूँ और उसने एक रिव्यू पिटीशन डाला कि सर इस केस को दोबारा देख लिया जाए, लेकिन यहाँ पे वो पिटीशन भी खारिज कर दिया गया है, तो उस डिसमिसल के बाद में उसके पास कुछ नहीं बचेगा क्या? ऐसा नहीं है, उसके पास एक आखिरी रास्ता और बचेगा, वो है क्यूरेटिव पिटीशन का ध्यान रखना। ठीक है, तो क्यूरेटिव पिटीशन क्या है? एक फाइनल और लास्ट ऑप्शन बचता है पीपल के पास में, लोगों के पास में, ताकि वो अपने आप को न्याय दिलवा सकें, जो कि हमारे संविधान में मेंशन है क्यूरेटिव पिटीशन के बारे में। तो क्यूरेटिव पिटीशन कब फाइल किया जाता है ध्यान रखना, जब रिव्यू पिटीशन आपका रिजेक्ट हो जाए। आपने रिव्यू प्ली किया था कि सर इस केस को वापस से एक बार देख लिया जाए, इस पिटीशन को रिव्यू कर लिया जाए, बट आपका वो पिटीशन खारिज हो गया। खारिज होने के बाद में, डिसमिस होने के बाद में आपके पास में लास्ट ऑप्शन बचता है किसका? आपके पास में लास्ट ऑप्शन बच जाता है क्यूरेटिव पिटीशन का। तो क्यूरेटिव पिटीशन का मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका मकसद है इंश्योर करना कि जो कोर्ट ने जस्टिस दिया है, कोर्ट ने यहाँ पर जो न्याय किया है ना, उसके अंदर कोई कमी ना हो। अगर कोई कमी होती है तो यहाँ पर उस चीज़ को रोकने में मदद करेगा। अगर इंसान को पता है कि हाँ मैं निर्दोष हूँ, उसके पास में सबूत है, वो यहाँ पर इस प्रकार से आगे इस कहानी को बढ़ा सकता है और उसका रिव्यू पिटीशन भी अगर रिजेक्ट हो जाए तो वो यहाँ पर क्यूरेटिव पिटीशन को जारी कर सकता है। बात क्लियर हो गई। अब इस पिटीशन के एडमिशन के लिए कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ क्राइटेरिया होता है। देखो कोर्ट ना इस क्यूरेटिव पिटीशन को तभी सुनेगा जब पिटीशनर ये बताएगा कि देखो कहीं ना कहीं जो जस्टिस मिला है उसके अंदर कमी है, ठीक है ना, और जो कोर्ट ने यहाँ पर जस्टिस दिया है, जो भी यहाँ पर ऑर्डर सुना दिया है, जो भी न्याय किया है, उसमें कहीं ना कहीं कमी है, ठीक है। जो जज हैं वो यहाँ पर फैक्ट्स को सही से डिस्क्लोज नहीं कर पाए हैं, तब यहाँ पर आप क्यूरेटिव पिटीशन डाल सकते हो, है ना। दूसरी बात, यहाँ पर जो क्यूरेटिव पिटीशंस होते हैं ये कभी कभी जारी किए जाते हैं। जैसे बाकी आपने सुना होगा, बाकी तो हर रोज़ चर्चा में रहते हैं, भाई आज ये पिटीशन डाल दिया गया, आज ये पिटीशन जारी कर दिया गया, लेकिन इन क्यूरेटिव पिटीशन रेयर होते हैं, बहुत कमी से यहाँ पर न्यूज़ में देखने को मिलते हैं। बात क्लियर हो गई। अब दो चार और इंपॉर्टेंट बात है, उसको ध्यान रखना। जो ये क्यूरेटिव पिटीशंस होते हैं ना, इनको हम लोग पहले क्या करेंगे, पहले एक सर्कुलेट करेंगे तीन सीनियर मोस्ट जजेस की बेंच पर। तीन जजेस होंगे जो कि बेसिकली यहाँ पर इस पर्टिकुलर पिटीशन को देखेंगे। और एक बात और ध्यान रखनी है, ये जो क्यूरेटिव पिटीशन होता है इसको लेकर जो भी जजेस डिसीजन लेते हैं वो चैम्बर के अंदर लेते हैं। ये ओपन कोर्ट की हियरिंग नहीं होती है, ये ओपनली यहाँ पर जो कोर्ट के अंदर सुनवाई होती है वो वाली नहीं होती है। इसको चैम्बर के अंदर आराम से बैठकर जो जजेस है ना वो अंदर ही अंदर यहाँ पर इस पिटीशन को देखकर डिसाइड करते हैं, ठीक है। I hope आपको ये बात क्लियर हो गई। तो आपसे पूछा जाए ये ओपन कोर्ट हियरिंग होती है, नहीं, ये ओपन कोर्ट हियरिंग नहीं होती है, सभी के लिए नहीं है, केवल यहाँ पर सेपरेटली अलग से एक चैम्बर के अंदर जज बैठेंगे, वही बेसिकली इस पिटीशन का पूरा का पूरा डिस्कशन करेंगे। बात क्लियर हो गई। तो यह है हमारा क्यूरेटिव पिटीशन का कॉन्सेप्ट। आगे आते हैं, अगला आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर पाओगे। Indian Express का आर्टिकल है। तो यहाँ पे क्या बात की जा रही है, जो हमारी केंद्र सरकार है ना वो 2600 करोड़ रुपए एज अ इंसेंटिव खर्च करने वाली है बैंक्स को लेकर, बैंक के ऊपर, ताकि हम लोग डिजिटल पेमेंट्स को प्रमोट कर सकें। अब आप कहोगे ये क्या मैटर है, मैं आपको समझाता हूँ मैटर क्या है, ठीक है ना। देखो यहाँ पे न्यूज़ को देखना, हाल ही में क्या हुआ है कि हमारी यूनियन कैबिनेट ने 2600 करोड़ रुपए अप्रूव कर दिए हैं। इन्होंने बोला है कि जो पैसा है ना, ये पैसा दिया जाएगा ताकि रुपे कार्ड्स और यूपीआई जो पेमेंट्स है जो आज के समय पर आप करते हो, इनको, इन पेमेंट्स को प्रमोट किया जा सके, है ना। तो कहोगे ये पैसा मतलब इन ऑनलाइन पेमेंट्स को प्रमोट करने के लिए खर्चा जा रहा है, ठीक है। तो ये पैसा किसको दिया जाएगा, ये पैसा दिया जाएगा बैंक्स को, ठीक है, बैंक्स को दिया जाएगा। अब ये क्यों दिया जाएगा, क्योंकि पहले तो बैंक एमडीआर कट कर कट, कट करा करते थे। आप अगर यूपीआई पेमेंट करते थे ना, आप अगर पहले यूपीआई या फिर आप डेबिट कार्ड से पेमेंट करते थे इस पॉइंट ऑफ सेल मशीन पर, इसको हम क्या बोलते हैं, पीओएस मशीन, इस पर आप कार्ड लगाकर पेमेंट करते थे पहले, तो एक अमाउंट कटता था और वो जो अमाउंट है ना वो बैंक लेता था। तो यहाँ पर बोला गया कि देखो ये अमाउंट 2020 में ऑलरेडी हमारे सरकार ने ख़त्म कर दिया था, 1 जनवरी 2020 से ख़त्म कर दिया था कि ये जो बैंक्स अब यहाँ पर ये अमाउंट नहीं लेंगे, ठीक है। तो बेसिकली इन बैंक्स को इस चीज़ का ये जो पेड अप है, ये जो पैसा है वो बेसिकली बैंक्स को दिया जा रहा है, ठीक है। क्योंकि अगर बैंक्स को कुछ मिलेगा नहीं तो ये ऑनलाइन पेमेंट आगे बढ़ेगा ही नहीं, क्योंकि ये जो कार्ड इशू करने वाली जितनी बॉडीज़ है वो सारी की सारी आपके कार्ड इशूइंग बैंक्स देखने को मिलती हैं, बैंक ही इसको जारी करता है, है ना। अभी मैं आपको और डिटेल से लेकर चलता हूँ, आपको समझ में आएगा। तो बेसिकली इस पूरे के पूरे न्यूज़ के अंदर आपके लिए एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट निकल कर आता है, वो है एमडीआर, मर्चेंट डिस्काउंट रेट, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर बैंक को ये मर्चेंट डिस्काउंट रेट पहले मिला करता था, बट यहाँ पे सरकार ने मर्चेंट डिस्काउंट रेट 1 जनवरी 2020 में ख़त्म कर दिया था, ठीक है। इन्होंने बोला कि ठीक है अब यहाँ पर आप इसको यूज़ नहीं करोगे, इसको अबोलिश कर दिया गया था। बट अब यहाँ पे बोला गया कि चलो ठीक है, आप मर्चेंट डिस्काउंट रेट आपके पास में नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, यहाँ पे सरकार आपको ये पैसा प्रोवाइड करवा रही है ताकि आप इन ऑनलाइन पेमेंट्स को और ज़्यादा प्रमोट करो, रूपे कार्ड्स को प्रमोट करो, यूपीआई सिस्टम को प्रमोट करो, लोग और ज़्यादा ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करें। अब यहाँ पे इसका मतलब क्या है, मैं आपको और डिटेल से लेकर चलता हूँ। पहले हमें समझना होगा कि मर्चेंट डिस्काउंट रेट होता क्या है। क्या यहाँ पे किसी को डिस्काउंट दिया जाता है क्या? नहीं, यहाँ पे कोई डिस्काउंट वगैरह नहीं दिया जा रहा है। और आप कह सकते हो कि हालांकि इसमें और एडिशनल चार्ज लगाया जा रहा है। होता क्या है कि इस पिक्चर में आपका सारा मामला खत्म हो जाएगा। मान लो यहाँ पर कि आपके पास में एक कार्ड है, आपने शॉपिंग करी है, ठीक है, आप शॉपिंग करी तो आपके पास में एक कार्ड है, आप कार्ड से पेमेंट कर रहे हो, ठीक है। तो कार्ड को आपने स्वाइप किया, मान लो सौ रुपये की आपने शॉपिंग करी है। जब आपने कार्ड स्वाइप किया ना तो सौ रुपये दिए आपने, सौ रुपये का पेट्रोल लिया और सौ रुपये यहाँ पर पे कर दिए। लेकिन जब आप कार्ड स्वाइप कर रहे हो तो वो बेसिकली एक बैंक का कार्ड है, है ना, कार्ड इशूइंग बैंक ने वो इशू किया है। उसके बाद में कुछ कंपनियां आ जाती हैं बीच में, जिसका जिसका ये कार्ड होगा, रूपे कार्ड है, मास्टर कार्ड है, वीज़ा कार्ड है, वो कंपनी भी आ गई, है ना। या फिर कोई बैंक आ गया जो कि पीओएस मशीन वगैरह प्रोवाइड करवाए, क्योंकि आपने मशीन में कार्ड स्वाइप किया, तो ये सारे लोग बीच में आ जाते हैं। तो आपने सौ रुपये काटे, आपने सौ रुपये का तेल लिया और आपने सौ रुपये पेमेंट कर दिया। जब आप सौ रुपये पेमेंट कर रहे हो ना, तो बीच में जो बैंक है वो क्या करता है, सौ रुपये में से केवल और केवल निन्यानवे रुपये ही यहाँ पर इन पेट्रोल पंप वाले को देगा या दुकान वाले को निन्यानवे रुपये देगा, बाकी एक रुपये यहाँ पर काट लेगा। एक रुपये क्या है, एमडीआर चार्ज है, ठीक है। क्या है, एमडीआर चार्ज, इसको हम लोग मर्चेंट डिस्काउंट रेट बोलते हैं। तो मर्चेंट डिस्काउंट रेट जो एक रुपये बैंक के पास में आएगा वो एक रुपया बट जाएगा। किस किस में बट जाएगा, जिसने एक कार्ड दिया होगा, कार्ड इशू किया होगा, दूसरा कार्ड जिस कंपनी का होगा यानी मास्टर कार्ड, वीज़ा, रूपे जो कंपनी जारी कर रही है, वो एक रुपया में से कुछ इसको जाएगा, कुछ इसको जाएगा और कुछ यहाँ पे पीओएस मशीन यानी वही पॉइंट ऑफ सेल मशीन जिसके अंदर आप कार्ड स्वाइप कर रहे हो जो मर्चेंट के पास में थी, ठीक है, तो वो यहाँ पर मशीन भी हो गई। तो ये सब यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पैसा एक रुपया में से काट लेंगे, अपने पास में रख लेंगे। इसको हम लोग बोलते हैं मर्चेंट डिस्काउंट रेट। आपके पैसे में से नहीं कटेगा, आपने यहाँ पर दिया जो मर्चेंट के पास में आया, क्योंकि वो फैसिलिटी आपको दे रहा है, कौन सी वाली, ऑनलाइन पेमेंट वाली, इसी वजह से यहाँ पर जो बैंक और बैंक आप बैंक ही यहाँ पर बैंक की वजह से ये सारे के सारे पीओएस मशीन, कार्ड वगैरह सब कुछ हमारे सामने है।
तो इस वजह से बैंक एक रुपया काट लिया। इसी को हम लोग बोलते हैं मर्चेंट डिस्काउंट रेट। तो एक बात ध्यान रखना, मर्चेंट डिस्काउंट रेट क्या होता है? मर्चेंट डिस्काउंट रेट वो रेट होता है जो कि मर्चेंट से लिया जाता है और कौन लेता है? हमारी बैंक लेती है, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है मर्चेंट डिस्काउंट रेट क्या होता है। तो मर्चेंट डिस्काउंट रेट का मतलब है एक ट्रांजैक्शन डिस्काउंट रेट, जो कि बेसिकली एक छोटी सी फी है, एक छोटा सा अमाउंट है जिसमें हम लोग मर्चेंट से चार्ज करते हैं। Merchant is charged by their issuing bank for accepting payments from their customer, ठीक है। जो मर्चेंट्स होते हैं उनसे कुछ चार्ज लिया जाता है और वो जो बैंक है वो उनसे चार्ज काटेगा, क्योंकि मर्चेंट आपको बेसिकली जो कस्टमर है, कस्टमर से पेमेंट जब लेंगे वो क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से, यानी ऑनलाइन पेमेंट लेंगे, तो ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए जो भी फैसिलिटीज़ यहाँ पे दुकान वाले के पास में, मर्चेंट के पास में, वो बेसिकली यहाँ पर बैंक वगैरह ने प्रोवाइड करवाई है। इस वजह से यहाँ पर बैंक एक चार्ज ले लेता है, किससे लेता है? मर्चेंट से लेता है, ठीक है। इसी को हम लोग मर्चेंट डिस्काउंट रेट बोलते हैं। यहाँ पे डिस्काउंट किसी को नहीं दिया जा रहा है, इनफैक्ट एक एडिशनल चार्ज लगाया जा रहा है मर्चेंट के ऊपर में। तो ये पहले हुआ करता था, अब इससे बैंक और ये सारी चीज़ें चला करती थी, इनको एक अच्छा खासा अमाउंट मिला करता था, बट सरकार ने इसको ख़त्म कर दिया था, ख़त्म कर दिया था एक जनवरी 2020 के अंदर में। तो यहाँ पर जो एमडीआर ट्रांजैक्शन है जो कि रुपे डेबिट कार्ड को लेकर या यूपीआई को लेकर था, ये अमाउंट खत्म कर दिया था। अब उसके लिए यहाँ पर जो बैंक्स हैं, बैंक्स को यहाँ पर कुछ अमाउंट देने के बारे में चर्चा की है और बैंक से बोला गया कि आपके पास में देखो एमडीआर नहीं आ रहा है, ठीक है, हम आपको एक अमाउंट दे रहे हैं, वो अमाउंट यहाँ पर रिलीज़ किया जाएगा और इससे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, बैंक को यूपीआई या फिर ऑनलाइन सिस्टम जो है वो प्रमोट करना है, ठीक है। क्योंकि अब यहाँ पर एमडीआर नहीं ले रहा है बैंक, तो यहाँ पर सरकार की साइड से पैसा आ रहा है ताकि इस ऑनलाइन पेमेंट को प्रमोट किया जाए। बाकी अगर बैंक को कोई सपोर्ट नहीं मिलेगा तो बैंक ये सर्विस नहीं देगा, आपके पास में कार्ड नहीं होगा, पॉइंट ऑफ सेल मशीन जो बैंक दे रहा है वो आपके पास में मशीन नहीं आएगी, कार्ड नहीं होगा, मशीन नहीं आएगी, कंपनी देगी तो काम ही खत्म, ऑनलाइन पेमेंट आगे बढ़ेगा ही नहीं। तो बेसिकली यहाँ पर इस चीज़ के लिए ये काम किया जा रहा है। I hope आपको ये बात अच्छे से क्लियर हो चुकी है। एमडीआर क्या होता है, जो मैंने बातें बताई हैं वो सारी बातें लिखित में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। आगे आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल बात करता है, हमारी सरकार ने अभी 155 करोड़ रुपए फिर से अप्रूव कर दिए हैं। किसके लिए? मिनरल एक्सप्लोरेशन के लिए। जो खनिज होते हैं ना, खनिज पदार्थ जो होते हैं, इसको और ज़्यादा एक्सप्लोर करने के लिए, इसको और ज़्यादा निकालने के लिए, इसका हम और ज़्यादा यूज़ कर सकें। अब मिनरल जैसे कि ग्रेफाइट हो गया, आयरन हो गया, कोल हो गया, जिंक हो गया, बॉक्साइट हो गया, ये सारे के सारे मिनरल्स हैं हमारे। तो इन मिनरल्स को और ज़्यादा एक्सप्लोर किया जाए, इस मार्केट को इंडिया में और ज़्यादा बढ़ाया जाए, इसके लिए सरकार ने 155 करोड़ रुपए अप्रूव किए हैं। इस वजह से ये भी हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो क्या निकल के आता है इसमें से इंपॉर्टेंट, मैं आपको बताऊंगा। न्यूज़ यहाँ पर यह है कि हाल ही में सरकार ने पैसा यहाँ पर जो एक सौ पचपन, एक सौ चौवन, पचपन करोड़ रुपए दिया है वो किसको देने के बारे में चर्चा की है। उसके लिए एक बॉडी है जिसका नाम है नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट, जिसका काम है हमारे देश में जितने भी मिनरल्स होते हैं उनको एक्सप्लोर करना, उनके बारे में पता लगाना, उनको वहाँ से निकालना, उनका प्रॉपर यूज़ करना, मार्केट के अंदर एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना और ढेर सारा यहाँ पर पैसा जनरेट करके हमारी इकोनॉमी में कॉन्ट्रीब्यूट करना, ठीक है। तो ये काम है नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट का, जिसका काम है मिनरल एक्सप्लोरेशन और इसकी कैपेबिलिटीज़ को इंक्रीज़ करना। तो बेसिकली इसी बॉडी को ये पैसा दिया जा रहा है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो मिनरल है वो यहाँ पर हम लोग अपने कंट्री में एक्सप्लोर कर सकें।
अब बात यह आती है कि आपको इस आर्टिकल में से पढ़ना क्या है। आपको केवल इस बॉडी के बारे में पढ़ना है, क्योंकि बॉडीज़ को लेकर कई सारे सवाल बन जाते हैं नेशनल इंटरनेशनल बॉडीज़ को लेकर। तो नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट क्या है आपसे पूछा जा सकता है। तो ये जो ट्रस्ट एक नॉन प्रॉफिट बॉडी है, इसका कोई फ़ायदा कमाने का मकसद नहीं है। हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट की साइड से इस बॉडी को चलाया जाता है। इसका मकसद है मिनरल्स के बारे में देश भर में पता लगाना। मिनरल्स कौन कौन से, स्पेशली यहाँ पे फोकस किया जा रहा है ग्रेफाइट, आयरन, कोल, जिंक और बॉक्साइट के ऊपर, ठीक है। बाकी यहाँ पर आप देखोगे एक एक्ट भी आता है इसमें। तो एक्ट कौन सा है वो mines and minerals development and regulation amendment act 2015। तो 2015 का ये एक्ट है जिसने यहाँ पर इस बॉडी को बनाया था, जिसका नाम है नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट, ठीक है। अब ये जो बॉडी है ना, अब इसके स्ट्रक्चर को देखोगे तो इसके अंदर दो अलग अलग सिस्टम है। ये दो टीयर सिस्टम बॉडी है, ठीक है, ध्यान रखना। ये एन एम ई टी दो टीयर सिस्टम बॉडी है, इसमें एक ऊपर बॉडी आती है अपेक्स बॉडी, यानी एक सबसे ऊपर रहने वाली। जो अपेक्स बॉडी है ना, ये गवर्निंग बॉडी है, यानी इस पूरे के पूरे ट्रस्ट को देखने के लिए एक अपेक्स बॉडी है और उस अपेक्स बॉडी को कौन चेयर करता है, जो हमारे ऑनेबल मिनिस्टर ऑफ माइंस होते हैं, ठीक है। माइंस के जो हमारे बेसिकली जो खान हैं जितनी भी देखने को मिलती हैं अलग अलग मिनरल्स की, उसके एक अलग मिनिस्टर हैं। तो माइंस के मिनिस्टर यहाँ पर इस बॉडी को चेयर करते हैं और वही यहाँ पर इस बॉडी को अच्छे से गवर्न करते हैं, इसका सारा काम देखते हैं। फिर दूसरा यहाँ पे आ जाता है हमारा एग्जीक्यूटिव कमेटी। एग्जीक्यूटिव कमेटी को चेयर किया जाता है हमारे सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के थ्रू, और वही यहाँ पर इसकी सारी एक्टिविटीज़ को मैनेज करते हैं। फंडिंग की बात करें तो यहाँ पर देखो ये जो पैसा वगैरह इस बॉडी के पास में पहुँचता है ना, उसके लिए एक पूरा फंड बना रखा है, एन एम ई टी फंड के नाम से इसको एस्टेब्लिश कर रखा है। यहीं पर हम लोग फंडिंग प्रोवाइड करवाते हैं और बेसिकली इसी के बेसिस पर हम लोग मिनरल का एक्सप्लोरेशन अपने देश भर में करते हैं। बाकी यहाँ पर इसके काम क्या है मैंने आपको बता दिया, एक स्पेशल स्टडी करना, प्रोजेक्ट तैयार करना, आइडेंटिफाई करना कहाँ कहाँ पर हमारे पास में मिनरल्स हैं, है ना, देश भर में कहाँ कहाँ पर ये खनिज पदार्थ हैं, उनको एक्सट्रैक्ट करना, उनको वहाँ से निकालना, उनको रिफाइन करना, सारा काम यहाँ पर, उनके ऊपर स्टडीज़ करना प्रॉपरली, मिनरल डेवलपमेंट करना, सस्टेनेबल माइनिंग करना यानी खनन करना, खनन करके वहाँ से निकालना, नई नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना। तो ये सारा का सारा काम यहाँ पर किसका होता है, ये सारा काम यहाँ पर एन एम ई टी का होता है, that is national mineral exploration trust, ठीक है। बात क्लियर हो गई। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। हमारे देश भर में मिनरल्स जो हैं कई सारी जगह पर फैले पड़े हैं, आप देख पाओगे, जहाँ पे आयरन, बॉक्साइट, कोल, लेड, जिंक सब कुछ यहाँ पर भरपूर मात्रा में देखने को मिलता है। तो इसी को निकालने के लिए ये बॉडी हमारे पास में तैयार है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में चर्चा की जा रही है कुनो पालपुर नेशनल पार्क के बारे में। तो ये कुनो पालपुर नेशनल पार्क अगेन चर्चा में आ चुका है। पिछले साल तो हमने सितंबर के बाद तो कई बार इसका डिस्कशन किया है, क्योंकि सितंबर में कुनो पालपुर नेशनल पार्क में अफ्रीका से लाए हुए चीते छोड़े गए थे, ठीक है। हमारे पीएम ने उन चीतों को वहां पर उस नेशनल पार्क में छोड़ा था, इस वजह से वो नेशनल पार्क चर्चा में था। क्योंकि ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता होगा ये चीता इंडिया में ऑलरेडी कई साल पहले ख़त्म हो चुका था, तो हमने पिछले साल ही कुछ चीते मंगा कर इस नेशनल पार्क में छोड़े थे। अच्छा, अब ये बताओ आज ये फिर से नेशनल पार्क न्यूज़ में क्यों आ चुका है? क्योंकि हाल ही में मध्य प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है। उन्होंने ये बोला है कि अब हम और भी कई सारे चीते लेकर आने वाले हैं इस नेशनल पार्क के अंदर बहुत जल्द ही। इस वजह से नेशनल पार्क न्यूज़ में है। बात क्लियर हो गई। इससे पहले आठ चीते हम लोग मंगा चुके हैं। कहाँ से? नामीबिया से। नामीबिया बेसिकली एक अफ्रीकन देश है जहाँ पर सबसे ज़्यादा संख्या पाई जाती है चीतों की, ध्यान रखना। तो सात सत्रह सितंबर 2022 में हमने ये चीते रिलीज़ किए थे कुनो नेशनल पार्क में। अब ये वापस से न्यूज़ में आ चुका है क्योंकि और चीते यहाँ पर आने वाले हैं। तो फटाफट इस पार्क को रिवाइज कर लेते हैं क्योंकि हमने पहले काफ़ी बार पढ़ा हुआ, एक रिविजन आपका हो जाएगा। ठीक है, लोकेशन की बात करें तो ये कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश के अंदर। मध्य प्रदेश के अंदर स्पेशली जो श्योपुर डिस्ट्रिक्ट है वहां पर आपको ये देखने को मिलेगा। ठीक है, बात क्लियर हो गई। कितने एरिया में फैला हुआ है ये आपको ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात जो यहाँ पे ध्यान में रखनी है, ये जो कुनो नेशनल पार्क इसका नाम पड़ा है ना, वो कैसे पड़ा है? क्योंकि यहाँ पे एक नदी बहती है जिसका नाम है Kuno river. Kuno river basically एक ट्रिब्यूटरी है, एक सहायक नदी है चंबल रिवर की। चंबल रिवर भी न्यूज में रहती है, ध्यान रखना। चंबल रिवर की ही एक सहायक नदी है कुनो रिवर। कुनो रिवर के नाम के ऊपर ही यहाँ पर यह नाम रखा गया है कुनो नेशनल पार्क। बात क्लियर हो गई। फ्लोरा फोना की बात करें, यहाँ पर किस प्रकार के अलग अलग जानवर और जंग पेड़ पौधे पाए जाते हैं। तो जानवरों की बात करें तो यहाँ पर cat, Indian leopard, sloth bear, Indian wolf, इस प्रकार के जानवर देखने को मिलेंगे। कुनो नेशनल पार्क अपने आप में इंपॉर्टेंट इसलिए बन चुका है क्योंकि चीता यहाँ पर बेसिकली अभी लेकर आया गया और इस एरिया को सेलेक्ट किया गया चीता को री इंट्रोड्यूस करने के लिए, यानी चीता को वापस लाने के लिए। इसलिए क्योंकि भारत में जिस समय चीता पाए जाते थे वो सबसे ज़्यादा यहीं पर रहा करते थे, तो ये जगह सूटेबल समझी गई और यहाँ पर ही हमने अफ्रीकन चीता को री इंट्रोड्यूस किया है। ठीक है, और बाकी चीता को प्रोटेक्शन देने के लिए हम लोगों ने प्रोजेक्ट चला रखा है जिसका नाम है प्रोजेक्ट चीता। ये दुनिया का सबसे पहला intercontinental large wild carnivore translocation project था। आपका होगा ये क्या है, क्योंकि आपको पता होगा जब हम लोग बात करते हैं अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की तो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट यहाँ पर देखने को मिलेगा, इंडिया यहाँ पर, तो एक महाद्वीप से एक दूसरे महाद्वीप पर लेकर आया गया, यानी कि एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पर हम लोगों ने चीता को ट्रांसलोकेट किया है, बदला है। तो अभी तक का दुनिया का सबसे पहला इस प्रकार का ये ट्रांसलोकेशन नजर आता है किसी भी जानवर का। आने वाले पाँच सालों के अंदर हमारा टारगेट है कि हम लोग पचास के आसपास जो चीता है वो इंट्रोड्यूस करने वाले हैं अपने देश के अंदर में। जब बात आती है चीता की तो चीता दो प्रकार के होते हैं, एक होता है अफ्रीकन चीता और दूसरा होता है एशियाटिक चीता। नाम से पता चल रहा है अफ्रीकन चीता जो कि पूरे अफ्रीका में पाया जाता है, एशियाटिक चीता जो कि एशिया में पाया जाता है। तो आप कहोगे एशिया में यानी इंडिया में भी मिलना चाहिए था। हाँ, इंडिया में ये चीता पाया जाता था बट यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, मैंने आपको बताया बहुत लंबे समय पहले। एशियाटिक चीता में चिंता वाली बात पता है क्या है, इसका आईयूसीएन स्टेटस जो है ना वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, यानी ये चीता बहुत खतरे में है। खतरे में इसलिए क्योंकि 40 से 50 चीता बचा हुआ है बस। कहाँ पर है वो भी केवल ईरान के अंदर। तो केवल और केवल ईरान में 40 से 50 चीता हैं जो कि एशियाटिक चीता हैं, बाकी सब खत्म हो चुके हैं। इस वजह से यहाँ पर काफ़ी चिंता वाली बात है एशियाटिक चीता को लेकर।
बाकी अफ्रीकन चीता की अच्छी खासी संख्या है, साढ़े छः से लेकर सात हज़ार के आसपास अफ्रीकन चीता अभी प्रेजेंट है पूरे अफ्रीका के अंदर में। तो यही वाले चीता हमने मंगाए हैं। दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, आप इमेज यहाँ पर देख सकते हो। थोड़ा ये डार्कर कलर का है, थोड़ा लाइट कलर का है। इसके आंख के पास में ये आ, जो है ब्लैक कलर की डार्क लाइन नजर आ रही है, यहाँ पे थोड़ा सा लाइट लाइन नजर आ रही है। ये कुछ इस बेसिस पर आप थोड़ा सा डिफरेंस वगैरह क्रिएट कर सकते हो। आगे आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। रिसेंटली नेशनल यूथ डे चर्चा में था और आज ये फिर से चर्चा में है, तो हम लोग थोड़ा डिस्कस करेंगे। अभी हमारी जो 12 जनवरी वो तारीख निकली है, सर कहोगे आप लेट हो गए। हाँ मैं लेट हो गया, लेकिन नेशनल यूथ डे को लेकर अभी कई सारे आर्टिकल पब्लिश हो रहे हैं, इस वजह से यहाँ पर मैं थोड़ा इसको लेट डिस्कस कर रहा हूँ। तो लेट डिस्कस करो कोई बात नहीं, लेकिन डिस्कस होना चाहिए। नेशनल यूथ डे रिसेंटली 12 जनवरी को सेलिब्रेट किया गया, इस वजह से यहाँ पर चर्चा में था। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने छब्बीसवां, ध्यान रखना, छब्बीसवां नेशनल यूथ डे जो फेस्टिवल है, सॉरी नेशनल यूथ जो फेस्टिवल है, इसका उद्घाटन किया है कहाँ पर? कर्नाटका के अंदर हुबली में। 12 जनवरी को यहाँ पर उद्घाटन किया गया था, इस वजह से ये न्यूज़ में है। तो नेशनल यूथ डे के दिन ही हम लोग नेशनल यूथ फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं। ये सेलिब्रेट क्यों किया जाता है? क्योंकि यहाँ पर इस दिन स्वामी विवेकानंद जी की एनिवर्सरी, बर्थ एनिवर्सरी जो है ना, वो सेलिब्रेट की जाती है। तो स्वामी विवेकानंद जी की जो बर्थ एनिवर्सरी है वो हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, इसी अवसर पर नेशनल यूथ डे को भी मनाते हैं। 1985 से हमारी सरकार लगातार स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी पर इसको as a national youth day की तरह देखती है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इसको लेकर जो कि आपसे वन डे एग्जामिनेशन के अंदर या दूसरे एग्जामिनेशन के अंदर पूछे जा सकते हैं। पहला तो आपको यहाँ पर इस पर्टिकुलर डे का थीम पता होना चाहिए, विषय क्या है। तो 2023 के अंदर नेशनल यूथ फेस्टिवल का जो थीम है वो है विकसित युवा विकसित भारत। इंपॉर्टेंट है, थीम रटना ही पड़ता है, डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है। तो विकसित युवा विकसित भारत इसका थीम है, ध्यान रखना। बाकी इसमें आपकी बार कुछ अलग अलग, ये जो पूरा फेस्टिवल है, जो पूरा हमने फेस्टिवल सेलिब्रेट किया है ना कर्नाटका के हुबली में, यहाँ पे कुछ अलग अलग इवेंट्स भी रखे गए थे, कुछ मेला वगैरह लगाए गए और वहाँ पे स्कूबा डाइविंग जैसी चीज़ें यहाँ पर रखी गई थी आपकी बार। साथ ही साथ में ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स यानी कलप कलरी पयत्तू, जिसका पिक्चर आपने थंबनेल में देखा है, है ना। उसके बाद में गतका, फिर उसके बाद में यहाँ पर सिलम्बम, फिर उसके बाद में मालखम, ये सब यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। ये सारे के सारी जो स्पोर्ट्स हैं वो सब ऑर्गेनाइज यहाँ पर किए जा रहे हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे कुछ कल्चरल इवेंट जैसे फोल्क डांस हो गया, फोल्क सॉन्ग हो गया, इनको भी यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है। अलग अलग देश से, सॉरी अलग अलग हमारे राज्यों से लोग निकल कर आए जिन्होंने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया है, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे ध्यान में रख सकते हो। तो इस साल का फेस्टिवल ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, बस खाली इतनी सी बात ध्यान रखो और ज़्यादा कुछ याद रखने की आवश्यकता है नहीं। बाकी रिसेंटली हमने अपने द हिंदू के अंदर इंडियन स्किमर के बारे में डिस्कशन किया था और इंडियन स्किमर आज भी चर्चा में है, तो फिर से हम डिस्कस करेंगे, आपका रिवीजन हो जाएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ऐसे जानवर इंपॉर्टेंट होते हैं, डायरेक्टली एनवायरनमेंट के अंदर आपसे यूपीएससी सवाल पूछ लेता है। इंडियन स्किमर वैसे है क्या है, तो आपको यहाँ पर एक बर्ड दिख रही होगी, चिड़िया दिख रही होगी जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं। तो न्यूज़ में यहाँ पर क्यों है, क्योंकि इंडियन स्किमर का एक पूरा का पूरा बहुत बड़ा जो ग्रुप है ना, वो अभी रिसेंटली देखा गया है कहाँ पर, आंध्र प्रदेश के ककीनाडा में कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। तो आंध्र प्रदेश का मैप हो गया ये, यहाँ पर कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई ये, यहीं पर इंडियन स्किमर का एक काफ़ी बड़ा ग्रुप देखने को मिला।
इस वजह से यहाँ पर ये इंडियन स्किमर चर्चा में है। बात क्लियर हो गई। तो यहाँ पे आप इंडियन स्किमर को देखोगे तो इसका थोड़ा सा अपीयरेंस के बारे में समझाया गया। ऑरेंज कलर की लंबी सी चोंच आपको दिखेगी, ऊपर यहाँ पे इसके सर के ऊपर ब्लैक कलर का थोड़ा सा यहाँ पर स्पॉट देखने को मिलेगा, है ना। तो ये थोड़ा सा इसके बारे में बताया गया है। बाकी इसका जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है? साइंटिफिक नेम है रिंकॉप्स एल्बिकॉलिस, ये इसका साइंटिफिक नेम है। ये जो चिड़िया है ना, ये लगभग 40 से तिरालीस तैंतालीस सेंटीमीटर लंबी तक ग्रो कर सकती है। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो काफ़ी सारे एरिया में इंडिया के अंदर, खासकर वेस्टर्न ईस्टर्न साइड में भी आपको ये देखने को मिलती है। उसके अलावा जो खासकर यहाँ पे सैंडी एरियाज़ हैं, लार्जर एरियाज़ हैं, लो लैंड रिवर्स हैं, वहाँ पर भी देखने को मिलती हैं। ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, बस इतना ध्यान रखना। खासकर इनकी जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, इस वजह से मैंने इसको हाईलाइट कर दिया है। ध्यान रखना, जितनी भी पॉपुलेशन है इन इंडियन स्किमर की, उसकी 20% की जो पॉपुलेशन है ना, वो बेसिकली चंबल रिवर के पास में ही पाई जाती है। तो इस वजह से ये आपसे पूछा जा सकता है। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन इन इंडियन स्कीमर की कहाँ पे देखने को मिलती है? चंबल रिवर के पास में देखने को मिलती है। बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। लेकिन हुआ क्या, पिछले कुछ समय पर इन पॉपुलेशन को काफ़ी खतरा हो रहा है। क्यों? क्योंकि जहां जहां पर ये पाई जाती हैं वो एरिया खराब होते जा रहे हैं। खराब का मतलब है जैसे चंबल रिवर है, चंबल रिवर पर डैम बना दिया गया, पानी रोक दिया गया, इनको प्रॉपरली यहाँ पर सप्लाई नहीं मिल पा रही है। ऐसे कई सारे एरियाज जहाँ जहाँ पर ये पाई जाती हैं, इनका हैबिटेट बर्बाद कर दिया गया है, जहाँ पे रहती हैं वो बर्बाद कर दिया गया है, जिसकी वजह से इनको खतरा बढ़ता जा रहा है। अब खतरा बढ़ता जा रहा है, इस वजह से इनको कंजर्वेशन के अंदर यानी प्रोटेक्शन में आईयूसीएन में एंडेंजर्ड लिस्ट के अंदर रखा गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा। तो आईयूसीएन में इसको एंडेंजर्ड लिस्ट में रखा गया। एंडेंजर्ड मतलब काफ़ी खतरे में यहाँ पर ये इनकी संख्याएं देखने को मिलेंगी। इनको सुरक्षा देना हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट काम है। अगर हम इनको सुरक्षा नहीं देते हैं तो एंडेंजर्ड के बाद इनकी संख्या और ख़त्म होगी, ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड में पहुंचेंगी, फिर और ख़त्म होगी तो यहाँ पर यह प्रजाति विलुप्त हो जाएगी। फिर आने वाले समय पर हम याद ही करेंगे बस इंडियन स्किमर नाम की एक चिड़िया हमारे पास में हुआ करती थी। ठीक है, तो बस इतना ध्यान रखना आईयूसीएन स्टेटस। आगे आते हैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है पॉलीथाइलिन तेराफ्थेलेट के बारे में। तो पॉलीथाइलिन तेरेफ्थेलेट क्या है इसको डिस्कस करेंगे। पीईटी इसको मैं आगे से बोलूंगा, है ना, लंबा वर्ड है, इससे अच्छा यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म में बोल देते हैं पेट। ठीक है, तो ये पेट है क्या? ये प्लास्टिक्स की बात कर रहे हैं, ये न्यूज़ में आया है और इंपॉर्टेंट है। ए, मैं आपको बता दूं यूपीएससी इसको लेकर सवाल पूछ चुका है पहले 2022 के अंदर लेटेस्ट पेपर के अंदर इसको लेकर सवाल पूछा गया। सवाल नहीं लाया हूं लेकिन आप चेक कर सकते हो, सवाल पूछा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर न्यूज़ क्या है, हम लोग यहाँ पर इसको पहले देखते हैं। न्यूज़ यह है कि हाल ही में यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज यानी यूनाइटेड किंगडम की यूनिवर्सिटी से एक रिसर्चर्स ने रिसर्चर्स कुछ रिसर्चर्स ने मिलकर एक रिसर्च करी है और उन्होंने एक सिस्टम बना दिया, एक सिस्टम डेवलप किया है। उस सिस्टम के अंदर पता है क्या होगा कि जो ये पॉलीथाइलिन टेरेफ्थेलेट है ना, इसको हम लोग इस इसको ये जो प्लास्टिक वेस्ट यानी कि जो भी प्लास्टिक होगा, ये जो कूड़ा है, इसको हम लोग बोल रहे हैं, जो भी हमारा हमारा पीईटी का प्लास्टिक वेस्ट होगा, इसको हम ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं एक सस्टेनेबल फ्यूल के अंदर, ठीक है, एक सस्टेनेबल फ्यूल के अंदर इसको बदल सकते हैं। यानी कि इस प्लास्टिक को, जो बेकार प्लास्टिक पड़ा है, इससे हम लोग एक अच्छा फ्यूल बना सकते हैं जिसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्यूल बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, फ्यूल बनाने के लिए सोलर एनर्जी का इस्तेमाल करेंगे, सूर्य की एनर्जी का। तो यहाँ पे कोई पोल्यूशन भी नहीं होगा। तो बिना पोल्यूशन करे प्लास्टिक वेस्ट का एक फ्यूल बनाया जा सकता है, जिस फ्यूल का हम लोग एज अ एनर्जी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्यूल के साथ साथ कुछ और वैल्यूएबल प्रोडक्ट्स यहाँ पे बनाए जा सकते हैं इस प्लास्टिक वेस्ट से, जिसको बोला गया है पॉलीथाइलिन टेरेफ्थेलेट। न्यूज़ में यहाँ पे क्यों है, क्योंकि रिसर्चर्स ने एक तरीके से पूरा रिएक्टर तैयार किया, मैंने आपको बता दिया। रिएक्टर के अंदर दो कंपार्टमेंट्स यहाँ पे अलग अलग बना रखे हैं, एक कंपार्टमेंट प्लास्टिक के लिए है और एक कंपार्टमेंट ग्रीन हाउस गैसेस के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया जा रहा है जो भी प्लास्टिक वेस्ट है, जो भी ग्रीन हाउस गैस है, इनको हम क्या कर सकते हैं, हीट देकर, गर्म कर कर, गर्म कैसे करेंगे, सोलर एनर्जी के माध्यम से। तो गर्म कर कर बेसिकली यहाँ पर हम इसका एक फ्यूल बना सकते हैं और उस फ्यूल को हम एज अ एनर्जी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो रिएक्टर तैयार किया गया रिसर्चर्स के थ्रू, ये क्या करेगा, एक लाइट एब्जॉर्बर चीज़ का इस्तेमाल करेगा, यानी कि जो लाइट को एब्जॉर्ब करती है, जैसे सन की जो ऊर्जा है ना उसको एब्जॉर्ब करेगा। क्या है वो, परवोक्साइट। परवोक्साइट आपको ये देखने को मिलेगा। ये बेसिकली एक कैल्शियम टाइटेनियम ऑक्साइड मिनरल है, ठीक है, जिसके अंदर कैल्शियम टाइटेनेट आपको देखने को मिलता है। तो ये चीज़ यहाँ पे यूज़ की गई है, जो कि बेसिकली यहाँ पर क्या करेगा, इसका काम है लाइट को एब्जॉर्ब करना, गर्मी को एब्जॉर्ब करेगा और इसी का हम यहाँ पे रिएक्टर में यूज़ करेंगे और इसी का यूज़ करके इस प्लास्टिक वेस्ट और ग्रीन हाउस गैस को क्या करेंगे, एक सस्टेनेबल फ्यूल के अंदर इस्तेमाल करेंगे, इसको बदल देंगे, एक बेसिकली एक ऐसा फ्यूल बना देंगे जो कि बेसिकली कहीं ना कहीं हमारे लिए एनर्जी का काम करेगा। तो ये जो न्यूक्लियर रिएक्ट सॉरी न्यूक्लियर बोल रहा हूँ, ये जो रिएक्टर रहेगा ना, इस रिएक्टर के अंदर हम लोग इन सारी प्लास्टिक्स को डालेंगे, है ना, एक नॉर्मल टेम्परेचर में रखा जाएगा प्रेशराइज कंडीशंस में। देन यहाँ पर ये क्या करेगा, ये जो रिएक्टर होगा ये कहीं ना कहीं इस प्लास्टिक वेस्ट को, इस पीईटी को, इस प्लास्टिक बॉटल्स को, या फिर यहाँ पर ये जो हमारी गैसेस हैं इनको यहाँ पे कन्वर्ट कर देगा दूसरी चीज़ों में, इनको कन्वर्ट कर देगा फ्यूल के अंदर में। तो उस फ्यूल का हम लोग यहाँ पर एज अ एनर्जी इस्तेमाल कर पाएंगे। ये आई आई होप आप लोगों को यहाँ पर यह बात क्लियर हो चुकी है, ठीक है। तो ये पॉलीथाइलिन टेरेफ्थलेट क्या है मैंने आपको बता दिया। ये बेसिकली एक condensation polymer of ethylene glycol and terephthalic acid. अब ये क्या है, कंडेंसेशन मतलब क्या होता है, जो आपका वेपर है, जो भाप है या फिर जो गैस है उसको लिक्विड में बदल लेना, उसको हम लोग कंडेंसेशन कंडेंसेशन बोलते हैं। तो पॉलीथाइलिन टेरेफ्थलेट क्या है, ये बेसिकली यहाँ पर एक कंडेंसेशन पॉलीमर है। कंडेंसेशन पॉलीमर देखने को मिलेगा जो कि इथाइलिन ग्लाइकोल और टेरेफ्थैलिक एसिड का यहाँ पर ये पूरा का पूरा पॉलीमर है, ठीक है। और मैंने आपको बताया कंडेंसेशन क्या है, जब हम लोग वेपर को या गैस को लिक्विड में चेंज करते हैं। जब यहाँ पे इसको हम वेपर और गैस में चेंज करेंगे तो इसका जो बायो प्रोडक्ट है ना वो निकल कर आएगा वाटर, हम लोग को वाटर मिलेगा, ठीक है। तो यही बेसिकली यहाँ पर पूरा का पूरा कंडेंसेशन का प्रोसेस आपको देखने को मिलता है, ठीक है। बाकी जो ये प्लास्टिक है ना, ये प्लास्टिक कहीं ना कहीं आप कह सकते हो मालिएबल है, हम इसको पिघला सकते हैं गर्मी के अंदर में और पिघलाने के बाद में किसी भी शेप के अंदर, किसी भी आकार में यहाँ पर इसको बदल सकते हैं। तो ये जो पैट है ये ध्यान रखना।
पेट यहाँ पे पॉलीथाइलिन टेरेफ्थलेट मैंने आपको बता दिया, केमिकल नेम है फॉर दी पॉलिस्टर। ये बेसिकली काफ़ी साफ साफ आपको देखने को मिलेगा, लाइट वेट प्लास्टिक होता है, इसका हम इस्तेमाल करते हैं कभी कभी खाने को पैक करने के लिए, या जो आपने जूस देखे हैं या फिर कोल्ड ड्रिंक देखी है या वाटर देखा है, जो बॉटल्स होती हैं उसको यहाँ पे बनाने में इस पीटी का ही इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। या फिर आपने देखा होगा कि कई सारे और भी पैकेजिंग की जाती है, सलाद की पैकिंग की पैकिंग की जाती है, उसके बाद पीनट बटर, कुकिंग ऑयल है ना, शैम्पू, लिक्विड, सोप, ये जिनकी भी पैकिंग की जाती है वो सब की सब यहाँ पर इसी पीईटी वाली प्लास्टिक के अंदर पैकिंग की जाती है, ठीक है। जो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक होता है पीईटी का, यानी कि जो ये प्लास्टिक बनता है ना, ये कैसे बनता है, इसके पीछे दो चीज़ें, इथाइलिन ग्लाइकोल और तेरेफ्थैलिक एसिड, ये मैंने आपको बताया है ना, यही मैंने आपको बता दिया है। ये एक ऐसी चीज़ है पॉलीथाइलिन टेरेफ्थलेट, इसमें दो चीज़ों का सबसे बड़ा रोल है, इथाइलिन ग्लाइकोल और तेरेफ्थैलिक एसिड का यहाँ पर सबसे बड़ा रोल यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो कि बेसिकली हम कई चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे पॉलीथाइलिन टेरेफ्थलेट का आप यूज़ देखोगे तो इसमें कॉमन प्रोडक्ट्स के अंदर आप कई सारी चीज़ें, जार वगैरह, वाटर बॉटल्स वगैरह बनाते हो, ये देखोगे इसी की कई सारी प्रकार की आगे आगे यहाँ पर वेराइटीज़ दी गई हैं। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई है digital India land records modernisation programme के बारे में। अगर मैं बोलूँ तो D I L L R M P यहाँ पर इसको हम लोग बोल सकते हैं। तो digital India land records modernisation programme क्या है समझते हैं। तो हाल ही में हमारी केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को इन्फॉर्म किया है कि हम लोगों ने जो लैंड को डिजिटाइज करने का प्रोसेस स्टार्ट किया था वो यहाँ पे धीरे धीरे ग्रो कर रहा है। काफ़ी सारे जो लैंड हैं वो अपने आप में डिजिटाइज हो चुके हैं, है ना, सारा का सारा डिजिटल डेटा क्रिएट हो चुका है। होता यह है कि देखो जब भी आप ज़मीन देखते हो ना तो ज़मीन की होती है रजिस्ट्री, सब कुछ यहाँ पे पहले पेपर पे हुआ करता था, पेपर वर्क हुआ करता था, अब उसको डिजिटाइज किया जा रहा है, सब कुछ यहाँ पे ऑनलाइन पहुँच रहा है। तो बोला यह जा रहा है कई सारे गाँव के अंदर कई सारी जो ज़मीन है वो डिजिटाइज हो चुकी है, उनका एक प्रॉपरली मैप तैयार कर लिया गया है। आप देखोगे इस प्रकार से यहाँ पर ये पूरा मैप तैयार होता है और जिस जिसका प्लॉट होगा, जिस जिसकी ज़मीन होगी उसको एक नंबर भी दिया जाता है और यहाँ पे इस नंबर से आप उस ज़मीन की सारी इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हो इन्फॉर्मेशन सेंटर से। तो यह है यहाँ पर डिजिटाइजेशन का फ़ायदा, यानी सब कुछ ऑनलाइन ले जाने का फ़ायदा। तो management information system of digital India land record modernisation programme के अकॉर्डिंग बात करें तो कई सारे गांव जो देखने को मिलते हैं, लगभग साढ़े छः लाख से ज़्यादा जो गांव है ना, इनमें से कई सारे गांव के जो ऐसे डिजिटाइज मैप है वो तैयार कर दिए गए हैं। कई सारे जो मैप है वो पूरी तरह से डिजिटाइज होकर ऑलरेडी लॉन्च हो चुके हैं। तो ये है क्या पूरा का पूरा प्रोग्राम, ये आपने समझना होगा, क्योंकि ये सारा काम इसी प्रोग्राम के अंडर में किया जा रहा है, digital India land record modernisation programme के अंडर में। तो ये जो प्रोग्राम है ये बेसिकली एक सेंटर सेक्टर स्कीम है, बहुत ज़्यादा important point central sector scheme है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम का मतलब है सारा का सारा पैसा जो यहाँ पर खर्चेगी वो हमारी केंद्र सरकार खर्चेगी, राज्य सरकार को एक भी रुपया यहाँ पे नहीं खर्चना होगा। तो सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जिसको हम लोगों ने बेसिकली एक्सटेंड कर दिया है 2023-24 तक इसका जो टारगेट है वो है यहाँ पर जितना भी हमारा लैंड रिकॉर्ड्स है उसको यहाँ पर डिजिटाइज करना। साल 2008 में इस प्रकार की हमारे पास में दो स्कीम्स हुआ करती थी, कंप्यूटराइजेशन ऑफ लैंड रिकॉर्ड्स और दूसरा हुआ करता था strengthening of revenue administration updating of land record. दोनों को हमने मर्ज कर दिया, मिला दिया। मिलाने के बाद में हम लोगों ने इस DILRMP को बनाया, यानी कि जिस पर्टिकुलर प्रोग्राम के बारे में हम बात कर रहे हैं, digital India land record modernisation programme. बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। अब इसका मकसद क्या है, मैंने आपको बताया, सब कुछ यहाँ पर डिजिटाइज करना, जो हमारे लैंड रिकॉर्ड्स उसको डिजिटाइज करना, जितना लैंड रिकॉर्ड्स उसको कंप्यूटर डेटा में फीड करना, सर्वे रीसर्वे करना है ना, जो रजिस्ट्रेशन है उसको यहाँ पे कंप्यूटराइज करना, सब कुछ बेसिकली यहाँ पर ऑनलाइन वे में लेकर जाना, जिससे कि यहाँ पर आपका जो पेपर वर्क है वो हो जाता है ख़त्म, आपके साथ में फ्रॉड वगैरह हो जाता है वो भी हो जाता है ख़त्म। अब यहाँ पे आपकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन चढ़ चुकी है ऑनलाइन, आप उसको इन्फॉर्मेशन सेंटर से निकाल भी सकते हो, आपको नंबर पता है उस नंबर से यहाँ पर इन्फॉर्मेशन निकलवा भी सकते हो, अपनी जो भी ऑनलाइन वे में सारी इन्फॉर्मेशन है वो स्टोर भी कर सकते हो। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो चुकी है। अगला जो बेसिकली आर्टिकल है, लास्ट आर्टिकल है, काफ़ी सारे आर्टिकल हो गए आज, लेकिन थे तो क्या करें हम लोग, डिस्कशन तो करना था। अगला आर्टिकल बात करता है विस्कॉस फाइबर के बारे में। तो विस्कॉस फाइबर हो गया है चर्चा में। तो विस्कॉस फाइबर चर्चा में क्यों है मैं आपको बताता हूँ। हाल ही में जो association of man made fibre industry of India है, जिसको हम लोग AMFII के नाम से जानते हैं, इन्होंने हमारी फाइनेंस मिनिस्टर से, हमारी वित्त मंत्री से अपील की है। इन्होंने ये बोला है कि सर इंडोनेशिया से जो ये वाला फाइबर आ रहा है, जो ये वाला धागा आ रहा है जिससे कपड़े बनाए जाते हैं, इसके इंपोर्ट के ऊपर, इसके आयात के ऊपर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दो। एंटी डंपिंग ड्यूटी का मतलब पता है, मैं आपको समझाता हूँ पहले। ये इंडोनेशिया क्या कर रहा है ना, ये विस्कोस फाइबर, ये जो धागा है ना जिससे कपड़ा बन रहा है, ये बहुत सस्ते में हमारे देश में भेज रहा है। इतने सस्ते में कि जो हमारा डोमेस्टिक मार्केट है, हमारे देश का मार्केट है, उससे भी सस्ते में बेच रहा है। अब इससे भी सस्ते में बेच रहा है तो इंडोनेशिया का माल ज़्यादा यूज़ हो रहा है, हमारे डोमेस्टिक मार्केट का ज़्यादा इस्तेमाल हो नहीं रहा है, हमारा डोमेस्टिक मार्केट गिरता जा रहा है। तो यहाँ पे हमारी इस पर्टिकुलर बॉडी ने ये बोला हमारी वित्त मंत्री से, सर इंडोनेशिया का जो ये सामान आ रहा है ना, इसके ऊपर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दी जाए, क्योंकि ये इंडोनेशिया ये सामान अपना डंप कर रहा है हमारे यहाँ पर, हमारे यहाँ पर सामान लगातार भेजता जा रहा है बहुत सस्ते दाम में, इतने सस्ते दाम में कि हमारा डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग से भी सस्ता पड़ रहा है ये, और कहीं ना कहीं ये हमारी डोमेस्टिक मार्केट को हिट कर रहा है। तो इसके ऊपर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दी जाए। एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाकर होगा क्या कि अब इंडोनेशिया का सामान हो जाएगा थोड़ा सा महंगा, महंगा इतना हो जाएगा कि इसको डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग के लेवल पर लेकर आ जाएंगे या इससे महंगा कर देंगे, जिससे क्या होगा जो हमारा डोमेस्टिक मार्केट है बेसिकली वो हिट नहीं होगा, वो बेसिकली ग्रो करता रहेगा। तो वही यहाँ पे बोला गया है कि सर इस पे एंटी डंपिंग ड्यूटी को लगा दिया जाए जो भी इंडोनेशिया से विस्कॉस फाइबर आ रहा है। ठीक है, आपको एक कॉन्सेप्ट तो समझ में आ गया एंटी डंपिंग ड्यूटी का। अब बात आती है कि सर ये विस्कॉस फाइबर क्या होता है, इसको भी आप लोग जान लो। विस्कॉस फाइबर पहले यहाँ पर इसके लिए हम एक रायन वर्ड यूज़ करते थे, रायन वर्ड, बट अभी यहाँ पर इसको हम विस्कॉस की तरह यूज़ करते हैं।
विस्कोस वर्ड काफ़ी ज़्यादा पुराना वर्ड है। ये विस्कोस हम लोग बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर इसको तैयार किया जाता है। कैसे मैं आपको समझाता हूँ। आपने लिया पेड़, एक पेड़ से यहाँ पर पेड़ के टुकड़े, लकड़ी लेने के बाद में उस लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े कर दिए। छोटे छोटे टुकड़े करने के बाद में इस लकड़ी में से निकाला गया पल्प, है ना, उससे बनाया गया धागा, मतलब फाइबर बनाया गया उससे पहले, और फाइबर बनाने के बाद में यहाँ पर उससे बनाया गया इस प्रकार से धागा, ठीक है ना, और फिर इससे यहाँ पर आपके जो भी कपड़े हैं वो यहाँ पर बनते हुए नजर आएंगे। तो विस्कोस फाइबर क्या होता है ये आपने समझ लिया। तो विस्कोस कैसे बनता है? ट्री वुड पल्प से, यानी लकड़ी के वुड पल्प से यहाँ पर बनता है। लकड़ी कोई सी भी हो सकती है, कोई सी नहीं, कुछ प्रकार की हो, जैसे यूकेलिप्टस हो गया, बीच की लकड़ी हो गई, पाइन की लकड़ी हो गई, या बैम्बू से भी यहाँ पर इस प्रकार से फाइबर को बनाया जाता है। ठीक है, बात यहाँ पर क्लियर हो गई है, हो गई है यानी हो गई है। ठीक है, अब बीच में देखो इसका पूरा प्रोसेस है। होता यह है कि इस लकड़ी का जब हम यूज़ करते हैं ना, तो हम कई सारे केमिकल्स वगैरह का भी यहाँ पे यूज़ करते हैं, तब जाके हम लोग को इस प्रकार से ये आप कह सकते हो कि ये फाइबर जो है मिलता है, उसके बाद हम इसका यूज़ कर पाते हैं। तो कई सारी चीज़ों का यहाँ पर कई केमिकल्स का यूज़ करना पड़ता है, बीच में पूरा प्रोसेस होता है, वो प्रोसेस आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बस यहाँ पे लास्ट चीज़ ये ध्यान रखना कि जो विस्कोस है ना, इसमें केमिकल का इस्तेमाल होता है, ये देखो मैंने आपको बता दिया, लेकिन इसकी जो क्वालिटी है वो पता ये चलेगा जिस प्रकार से इसको बनाया होगा, क्योंकि जिस प्रकार से मैन्युफैक्चरिंग की होगी वही यहाँ पर इसकी क्वालिटी को भी दर्शाएगी। अब यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग अच्छी नहीं होगी तो यहाँ पे क्वालिटी बेकार होगी, मैन्युफैक्चरिंग अच्छी होगी तो क्वालिटी भी अच्छी होगी। अब बात यहाँ पर करते हैं कि जो विस्कोस फाइबर है ना, ये वर्सेटाइल होता है, हाईली एब्जॉर्बेंट होता है। हाईली एब्जॉर्बेंट मतलब यहाँ पर ढेर सारा जो पानी है, लिक्विड जो है ना, उसको ये एब्जॉर्ब कर सकता है। लिक्विड कोई सा भी हो, ढेर सारे लिक्विड को अपने आप में सोख सकता है, ये इसकी पावर है। दूसरा, इनएक्सपेंसिव, ज़्यादा महंगा फाइबर ये होता नहीं है, सस्ता ही फाइबर होता है। ठीक है, ये इसकी एक क्वालिटी देखने को मिलती है विस्कोस की। आओ जी, अब हम लोग यहाँ पे करेंगे अपने क्वेश्चन को सॉल्व। I hope आपको मजा आ चुका है, काफ़ी कुछ आपने डिस्कस किया है, हमने डिस्कस किया है। तो आप देख पा रहे होंगे कि जो मॉर्निंग में The Hindu आता है ना, उसमें कुछ छोटे आर्टिकल्स ऐसे कवर नहीं हो पाते जैसे यहाँ पे हो रहे हैं, क्योंकि वो न्यूज़ में होते नहीं है, अलग अलग सोर्सेज से उठाए गए हैं, PIB, डाउन टू अर्थ है ना, Indian Express, यहाँ सभी जगह से लिए गए, तो आपको यहाँ पे ज़्यादा हेल्प मिल जाती है। अब करना क्या है कि जो भी आपने अच्छे से सुना है उनके बेसिस पर इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना और अपने आप को देखना कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। पहले मैं आपको सारे क्वेश्चन बताऊंगा, आंसर बताते हुए चलना, फिर लास्ट में मैं आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर बताऊंगा। तो पहला क्वेश्चन बोलता है with reference to nickel. Nickel के बारे में अभी हमने पढ़ा था थोड़ी देर पहले, याद होगा कोटिंग जब पढ़ाया था मैंने आपको। तो निकल के रेफरेंस में दो स्टेटमेंट है। पहला, निकल जो है ना पाया जाता है एक एसोसिएशन में, यानी कॉपर, यूरेनियम और दूसरे मेटल्स के साथ में एसोसिएटेड ये निकल मिलता है हम लोग को। दूसरा, निकल का जो एटॉमिक नंबर है वो है 26। अब बताओ इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों गलत हैं। जरा आंसर दो नीचे कमेंट सेक्शन में। आगे आते हैं अगले प्रश्न पर।
तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन बात करता है very short range air defence system के बारे में। Very short range air defence system जिसके बारे में अभी हमने पढ़ा था, इसके रेफरेंस में दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, ये एक man portable air defence system है, यानी इंसान जो है इसको पर्टिकुलर सिस्टम को कैरी कर सकता है, कंधे पर रखकर या कैसे भी इसको यूज कर सकता है। बाकी इस पर्टिकुलर सिस्टम को डेवलप किया गया है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है क्यूरेटिव पिटीशन के बारे में। क्यूरेटिव पिटीशन अभी आपने थोड़ी देर पहले डिटेल से समझा था। क्यूरेटिव पिटीशन को लेकर दो स्टेटमेंट्स आपको दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, जो क्यूरेटिव पिटीशन होता है हम इसको फाइल करते हैं कब? जब पहले आप एक रिव्यू पिटीशन डालोगे, रिव्यू पिटीशन आपका खारिज हो जाएगा, उसके बाद में क्यूरेटिव पिटीशन डाला जाता है। पहला स्टेटमेंट तो ये हो गया। दूसरा स्टेट स्टेटमेंट बोलता है कि जो क्यूरेटिव क्यूरेटिव पिटीशन है ना, इसको इसमें ज़रूरी ये होता है कि आप ओपन कोर्ट हियरिंग करो, यानी कोर्ट में ओपनली यहाँ पर इसको देखा जाता है, इसकी सुनवाई की जाती है। यह ओपनली की जाती है, कैसे की जाती है आपको बताना है। तो दो बेसिकली यहाँ पर स्टेटमेंट दिए गए हैं क्यूरेटिव पिटीशन को लेकर। बताओ कौन सा सही है। पहला ऑप्शन बोलता है वन ओनली, दूसरा टू ओनली, तीसरा दोनों सही है, या फिर चौथा दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है मर्चेंट डिस्काउंट रेट के बारे में। यह प्रश्न थोड़ा सा अलग है, हो सकता है काफी सारे लोग के गलत हो जाए, लेकिन हो सकता है कि मेजोरिटी ऑफ लोग इसको सही करें। ठीक है, थोड़ा सा अलग है, अलग से तैयार यहाँ पे किया गया है। तो यहाँ पे बोला यह गया है कि मर्चेंट डिस्काउंट रेट के रेफरेंस में आप बताना है कि ये जो स्टेटमेंट है ये ट्रू है या फॉल्स है। ठीक है ना। तो मर्चेंट डिस्काउंट के रेफरेंस में आपको यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया गया, ये बोला गया कि जो मर्चेंट डिस्काउंट रेट होता है ये एक फी होती है, एक फी होती है जो कि कस्टमर से चार्ज की जाती है और मर्चेंट यानी दुकान वाला यहाँ पे कस्टमर से इस पेमेंट को लेता है। दुकान वाला इस पेमेंट को यहाँ पर जो है ना ये कस्टमर से चार्ज करता है जब पेमेंट को लेता है क्रेडिट या डेबिट कार्ड से। अब बताओ ये स्टेटमेंट सही है या गलत है? कौन किससे पेमेंट लेता है मैं आपको पहले बता चुका हूँ, आपने कितने अच्छे सुना है, अब यहाँ पे आपकी टेस्टिंग हो रही है। बताओ ये सही है या गलत है। आगे आते हैं उसके बाद अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली पूछा जाएगा, ऐसे पूछा भी जाता है। कुनो रिवर अभी हमने डिस्कस किया था, जो कुनो रिवर है ये कौन सी नदी की ट्रिब्यूटरी है? कुनो रिवर कौन से नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन ए केन नदी, option B Mahanadi, option C Chambal या फिर ऑप्शन नंबर डी नर्मदा नदी। तो इसका सही आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दो। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन बात करता है किसके बारे में? नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट के बारे में। <coughs> Sorry, national mineral exploration trust को लेकर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट देखो, मैंने अभी आपको एक्सप्लोरेशन के बारे में पढ़ाया था ना, तब इस ट्रस्ट के बारे में पढ़ाया था। तो इस ट्रस्ट को लेकर जो दो स्टेटमेंट दिए गए इसमें से पहला स्टेटमेंट बोलता है कि नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट एक स्टैचुरी बॉडी है जिसको एक एक्ट के अंदर बनाया गया। उस एक्ट का नाम है mines and minerals development and regulation amendment act 2015।
दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि इस पर्टिकुलर बॉडी की जो गवर्निंग बॉडी होती है ना, इसको हमारे यूनियन मिनिस्टर ऑफ माइंस जो है ना वो चेयर करते हैं। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option number A one only, option number C two only, option number C sorry option number C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन नंबर डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन बात करता है नेशनल यूथ फेस्टिवल 2023 के बारे में। तो नेशनल यूथ फेस्टिवल 2023 के रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स यहाँ पर दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, ये जो फेस्टिवल है इसको हम हर साल सेलिब्रेट करते हैं स्वामी रामाकृष्णन जी की बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर। दूसरा स्टेटमेंट जो 2023 का यहाँ पे थीम है इस पर्टिकुलर फेस्टिवल का, वो है विकसित युवा विकसित भारत। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न बात करता है इंडियन स्किमर्स के बारे में, इस वाली चिड़िया के बारे में। अच्छा, क्वेश्चन गलत हो गया क्या? तो क्वेश्चन गड़बड़ा गया यहाँ पर थोड़ा सा, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पर आपके एक क्वेश्चन में ही दो क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। तो बोला यह जा रहा है कि इंडियन स्किमर्स के रेफरेंस में दो स्टेटमेंट है। पहला statement, Coringa wild life sanctuary जो है ना, क्योंकि अभी यहाँ पर Indian skimmer Coringa wild life sanctuary में पाई गई है ढेर सारी, इस वजह से ये न्यूज़ में है। तो पहला स्टेटमेंट, मतलब इसमें क्वेश्चन थोड़ा गलत हो गया है, <laughs> मेरे से गलत हो गया, लेकिन कोई बात नहीं, इसमें यहाँ पे दो क्वेश्चन तैयार हो गए। पहला statement, Coringa wild life sanctuary और और एस्टुअरी ये कहाँ पे सिचुएटेड है? ये मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है, ये तो पहला स्टेटमेंट बोलता है। दूसरा स्टेटमेंट, जो इंडियन स्किमर होती है ना, इनको हमने as a critically endangered category में रखा है, आईयूसीएन के स्टेटस में इसको हमने क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों को दोनों गलत हैं। तो ठीक है, दोनों स्टेटमेंट अलग अलग हैं, देखते हैं यहाँ पर कौन इसका सही उत्तर देता है। आगे आते हैं उसके बाद अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन बात करता है पॉलीथाइलिन टेरिफ्थैलेट के बारे में, अभी जिसके बारे में हमने डिटेल से पढ़ा था। इसको लेकर अगेन फिर से दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, जो ये पॉलीथाइलिन टेरेफ्थैलेट है ना, ये एक कंडेंसेशन पॉलीमर है, किसका? इथाइलिन ग्लाइकोल का और टेरेफ्थैलिक एसिड का, ये मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले पढ़ाया था। दूसरा स्टेटमेंट, ये जो पॉलीमर है हम इसका इस्तेमाल करते हैं मलिएबल प्लास्टिक को बनाने में, ठीक है, अभी मैंने आपको ये भी पढ़ाया था, याद आ रहा होगा, है ना। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है? Option number A one only, option number B two only, option number C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन नंबर डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न बात करता है digital India land records modernisation programme के बारे में, जो प्रोग्राम अभी थोड़ी देर पहले आपने पढ़ा है। इस प्रोग्राम को लेकर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट यहां पर बोलता है इसको हमने मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंडर में इंप्लीमेंट किया है। शायद मैंने आपको मिनिस्ट्री नहीं बताई है ना इस वाले, जब इस वाले आर्टिकल को पढ़ाया था।
चलो अगर नहीं पता ही है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, चलो आगे मैं बता दूंगा, ठीक है, वैसे आप खुद से ट्राई करना। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर इसको लेकर सही है। Option number A one only, option number B two only, option number C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन नंबर डी दोनों गलत हैं। ठीक है, आगे आते हैं। फिर भी आप अपना लॉजिक लगा के इसको सॉल्व कर सकते हो, अपना लॉजिक लगा के इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, भले ही मैंने यह वाला दूसरा स्टेटमेंट आपको ना पढ़ाया हो, लेकिन इसमें से एक स्टेटमेंट आपको पढ़ाया है और वो अगर आपको क्लियर है तो इस क्वेश्चन में कहीं और देखने की ज़रूरत नहीं है, इसका सही आंसर आप वैसे ही पटक के दे दोगे। अगर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है विस्कॉस फाइबर के बारे में। अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था विस्कॉस फाइबर, इंडोनेशिया से आ रहा विस्कॉस फाइबर के ऊपर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाने की मांग की गई। तो विस्कॉस फाइबर के रेफरेंस में दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, इसको बनाया जाता है ट्री वुड पल्प से, पेड़ की लकड़ी के पल्प से। दूसरा स्टेटमेंट, ये बहुत ही ज़्यादा महंगा फाइबर है, बहुत महंगा धागा है। बताओ यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, option number B two only, option number C दोनों सही हैं, या फिर ऑप्शन नंबर डी दोनों के दोनों गलत हैं। चलो अब जितने भी यहाँ पर आपसे क्वेश्चंस पूछे गए थे, I hope आपने यहाँ पर उसके आंसर दे दिए होंगे। अपना स्कोर लिखे बिना मत जाना नीचे कमेंट सेक्शन में कि आपका स्कोर क्या है। फटाफट हम लोग क्या करेंगे, अपने अब जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे गए उसके आंसर्स को देखेंगे ताकि आपको पता चल जाए कौन सा सही है कौन सा गलत है। पहला क्वेश्चन बोलता है था, पहले हमने अभी लास्ट वाले क्वेश्चन से सारे आंसर्स को देखेंगे। विस्कोस फाइबर को लेकर जो दो स्टेटमेंट दिए गए हैं ना, ये बेसिकली इनमें से पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है। हाँ, ये पेड़ की लकड़ी के पल्प से बनता है, ये मैंने आपको बताया था। दूसरा ये बताया था ये बहुत सस्ता होता है, है ना, बहुत सस्ता होता है और एब्जॉर्बेंट है, इसमें काफ़ी सारा लिक्विड एब्जॉर्ब हो जाता है। तो दूसरा स्टेटमेंट हो जाता है गलत, पहला स्टेटमेंट हो जाता है सही। तो यहाँ पर option A is the correct answer. आगे आते हैं, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। फिर आपसे digital India land records modernisation programme के बारे में पूछा गया था, कौन सा स्टेटमेंट सही है। इसमें यहाँ पर केवल और केवल दूसरा स्टेटमेंट सही है, क्योंकि यहाँ पर पहला स्टेटमेंट बोलता है ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। नहीं, मैंने आपको बोला था ये बेसिकली यहाँ पर हमारी सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, केंद्र सरकार का सारा का सारा खर्चा होता है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड मतलब यहाँ पे इस राज्य सरकार भी खर्च करती है, ऐसा नहीं है। तो पहला स्टेटमेंट हो जाता है गलत, दूसरा स्टेटमेंट सही है क्योंकि ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर में आता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था पॉलीथाइलिन टेरेफ्थेलेट के बारे में, तो इसको लेकर दोनों स्टेटमेंट आपको सही देखने को मिलेंगे। मैंने बोला था यहाँ पर एक कंडेंसेशन पॉलीमर है, इथाइलिन ग्लाइकोल और टेरेफ्थेलिक एसिड का बताया था आपको। दूसरा ये जो पॉलीमर है, जो प्लास्टिक है ना, ये सॉरी ये जो पॉलीमर है हम इसका यूज़ करते हैं, यानी इस पॉलीमर का यूज़ करते हैं मलिएबल प्लास्टिक को मैन्युफैक्चर करने में। ठीक है, एक ऐसी प्लास्टिक मैंने आपको पढ़ाया भी था कि इसको हम अगर पिघला दें, पिघलाने के बाद में इसका जो शेप वगैरह वो बदल सकते हैं। तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे हमारे करेक्ट हैं। आगे आते हैं उसके बाद अगले क्वेश्चन पर। फिर आपसे पूछा गया था इंडियन स्किमर को लेकर, तो इंडियन स्किमर को लेकर एक स्टेटमेंट थोड़ा सा बदल गया था, लेकिन कोई बात नहीं। पहला स्टेटमेंट आपसे दिया गया था कि कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और एस्चुरी ये सिचुएटेड है मध्य प्रदेश में, गलत है, ये बेसिकली आंध्र प्रदेश में सिचुएटेड है, तो पहला स्टेटमेंट हो जाता है गलत। दूसरा स्टेटमेंट, इसको इस बर्ड को हमने क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा है, ऐसा नहीं है, हमने इसको केवल एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा है, तो इस वजह से दूसरा स्टेटमेंट भी गलत है। तो इसका सही answer option number D, neither one nor two.
आगे आते हैं, फिर आपसे पूछा गया नेशनल यूथ फेस्टिवल 2023 के बारे में। तो ये जो 2023 का फेस्टिवल है इसके रेफरेंस में आपको स्टेटमेंट दिए गए हैं दो। पहला स्टेटमेंट, इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है हर साल बर्थ एनिवर्सरी, सॉरी स्वामी रामकृष्ण जी की बर्थ एनिवर्सरी पर। तो स्टेटमेंट गलत है, ये हम स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी पर सेलिब्रेट करते हैं। तो पहला स्टेटमेंट तो हो जाता है खत्म। दूसरा स्टेटमेंट, 2023 का जो थीम है ना इस फेस्टिवल का वो है विकसित युवा विकसित भारत, बिल्कुल सही बात है। तो ऑप्शन टू जो है हमारा हो जाता है सही। मज़ा आ रहा है ना, आपने कितने क्वेश्चन सही किए, आप अपनी कैपेबिलिटीज़ को देख पा रहे होंगे कि हाँ मैंने पढ़ के भी कितने क्वेश्चन सही किए हैं गलत किए हैं। इस वजह से बोला जाता है कंसंट्रेशन के साथ में चीज़ों को सुनो। अगले क्वेश्चन के अंदर बात की गई है नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट के बारे में। तो नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट को लेकर अगेन आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, ये जो बॉडी है एक स्टैचुरी बॉडी है जो कि इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर में माइंस मिनरल्स अमेंडमेंट एक्ट 2015 के अंदर बनाई गई है, सही बात है। दूसरा स्टेटमेंट, इसकी जो गवर्निंग बॉडी है इसको चेयर किया जाता है यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के थ्रू, ये भी सही बात है। तो ऑप्शन टू जो है हमारा ये भी सही है। तो बोथ वन एंड टू यहाँ पर इज द करेक्ट आंसर. मैंने आपको बताया था ये चेयर किया जाता है ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ माइंस के थ्रू, यानी यूनियन मिनिस्टर ऑफ माइंस के थ्रू, तो इससे यहाँ पर घबराने की इतनी आवश्यकता थी नहीं, ठीक है। तो यह हो गया हमारा सही। आगे आते हैं उसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कुनो नेशनल पार्क को लेकर, वैसे सॉरी कुनो रिवर को लेकर। कुनो रिवर के ऊपर ही कुनो नेशनल पार्क का नाम पड़ा है। तो पूछा यह गया था कुनो रिवर जो है ना ये एक ट्रिब्यूटरी, एक सहायक नदी है, कौन सी नदी की, केन की, महानदी की, चंबल की या नर्मदा की। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, चंबल नदी की यहाँ पर एक सहायक नदी देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था मर्चेंट डिस्काउंट रेट के रेफरेंस में जो बेसिकली स्टेटमेंट दिया गया है एक, ये सही है या गलत है। स्टेटमेंट बोलता है कि जो मर्चेंट डिस्काउंट रेट है एक फी है जो कि यहाँ पर कस्टमर से चार्ज की जाती है और ये मर्चेंट यहाँ पर पैसा लेता है, ठीक है। तो ऐसा है क्या? ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहाँ पर जो बैंक है वो बेसिकली यहाँ पे मर्चेंट से इस पैसा को लेता है। आपको पता होगा, मैंने अभी बताया था, जो बैंक है वो मर्चेंट से पैसा चार्ज करता है फैसिलिटीज़ देने के लिए, और ये बेसिकली यहाँ पर पूरा का पूरा अमाउंट देखने को मिलता है। ये हमारा मर्चेंट डिस्काउंट रेट कहलाता है। आगे आते हैं, फिर आपसे पूछा गया था क्यूरेटिव पिटीशन को लेकर। तो क्यूरेटिव पिटीशन के रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना था कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, क्यूरेटिव पिटीशन को हम फाइल कर सकते हैं तभी जब पहले हमारा रिव्यू पिटीशन खारिज हो जाएगा, सही बात है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, क्यूरेटिव पिटीशन को हम लोग ओपन कोर्ट हियरिंग के अंदर रख सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ओपन कोर्ट हियरिंग में नहीं होगा। मैंने आपको बताया था जो हमारे जजेस का चैम्बर होता है वहीं पर इसके बारे में डिस्कशन होता है क्लोज वे में, तो इस वजह से दूसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला स्टेटमेंट यहाँ पर हमारा हो जाता है सही। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। फिर आपसे पूछा गया very short range air defence system के बारे में, तो इसके रेफरेंस में कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो पहला स्टेटमेंट बोलता है कि ये जो सिस्टम है एक man portable air defence system है, सही बात है, मैंने आपको बताया था इंसान कंधे पर रखकर इसको चला सकता है, इसको इधर से उधर कैरी भी कर सकता है। इस सिस्टम को डीआरडीओ ने डेवलप किया, ये भी सही है, तो ऑप्शन सी जो है हमारा बोथ वन एंड टू हो जाता है सही।
अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन निकल के रेफरेंस में बात करता है। तो निकल के रेफरेंस में अगेन आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट बोलता है जो निकल है ये कॉपर, यूरेनियम और दूसरे मेटल्स के एसोसिएशन में मिलता है। हाँ सही बात है। दूसरा स्टेटमेंट एटॉमिक नंबर जो निकल का है वो है 26, ये गलत है क्योंकि एटॉमिक नंबर निकल का है 28, ये मैंने आपको पढ़ाया था। तो ऑप्शन ए जो है हमारा वो केवल और केवल सही हो जाएगा। तो ये थे आज के हमारे सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रीलिम्स रैपिड फायर के क्वेश्चन। तो प्रीलिम्स रैपिड फायर में आपका स्कोर कितना आया है नीचे कमेंट सेक्शन में स्कोर लिखे बिना किसी को नहीं जाना है और रोजाना के बेसिस पर एक इंप्रूवमेंट करनी है। पाँच बजे आपको ये वीडियो मिलेगा, ज़रूर से अटैम्प्ट करो, अपने आंसर्स को नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।